नमस्कार प्यारे साथियों, मैं प्रमोद सारंग आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार sachin academy पर। शुभ मध्याह्न, गुड आफ्टरनून, राधे राधे, राम राम सभी के लिए। सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सभी प्यारे साथी जल्दी से जुड़ेंगे, क्लास शुरू हो चुकी है, सभी का हृदय से स्वागत है। तो कैसे सभी प्यारे साथी, उम्मीद करता हूं सभी लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। एक बार सूचित करेंगे कि आप लोग मुझे अच्छे से देख और सुन पा रहे हैं। सभी का हृदय से स्वागत है, सभी का नमस्कार और प्रणाम स्वीकार है दोस्तों। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है, जुलाई में आपका सीटेट की परीक्षा होने वाली है और इस बार भी पिछली बार की तरह हम बहुत अच्छा और बेहतरीन एक बैच आपके लिए लेकर आए हैं। ये बैच आपको पहले ही लॉन्च कर दिया गया था सचिन सर के माध्यम से और पूरी पूरी टीम का परिचय उसमें हो गया था दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आज वैसे लगातार प्रतिदिन अलग-अलग विषय के डेमो चल रहे हैं। आज यहाँ पर हिंदी का डेमो होने वाला है, जिसमें हिंदी की जो भूमिका रहती है सीटेट में तीस नंबर की रहती है और तीस नंबर में आपका तीस नंबर में से पंद्रह नंबर जो होता है वो हिंदी शिक्षण यानी कि पेडागोजी के होते हैं और तीस नंबर जो है गद्यांश पद्यांश के साथ में व्याकरण का होता है, ठीक है। तो इस बैच के अंदर जो हिंदी आपको पढ़ाई जाएगी या पर जो, जो भी विषय पढ़ाए जाते हैं बेहतरीन तरीके से पढ़ाए जाते हैं। आपको जो पुराने विद्यार्थी उनको भी पता है और जो नए विद्यार्थी हैं उनको मैं फिर से बता देता हूं कि यहाँ पर जो आपका ये बैच होगा <clears throat> इस बैच के बारे में काफ़ी कुछ बताया जा चुका है, लेकिन फिर से मैं आपको सूचित कर देता हूं जो नए विद्यार्थी हैं या जिनको पिछले क्लासेस में कुछ डाउट रहा होगा। तो दोस्तों ये बैच जो है जुलाई दो हज़ार बाईस के लिए है, ठीक है, दो हज़ार चौबीस के लिए, ठीक है, जुलाई दो हज़ार चौबीस में जो परीक्षा होने वाली है सीटेट की। तो जो पेपर वन है दोस्तों, अगर जो कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के लिए अध्यापक बनना चाहते हैं उसका जो बैच है ये नौ सौ नब्बे रुपये का है और इस पर अभी तीन सौ रुपये का डिस्काउंट चल रहा है। और जो डिस्काउंट है दोस्तों ये कब तक है आपका, पच्चीस मार्च तक ये छूट है, ठीक है, पच्चीस मार्च तक की ये छूट है, ठीक है, बहुत बढ़िया। और उसके बाद दोस्तों बात करें छः से जो आठ तक के लिए होती है परीक्षा सीटेट की, जो सेकंड पेपर होता है उसका भी जो बैच है वो नौ सौ नब्बे रुपये का है। और ये जो है बैच जो अब मैं आपको बताने वाला हूं कि जो कक्षा एक से कक्षा पाँच तक और कक्षा छः से कक्षा आठ तक का जो सीटेट होता था अब इस बार लास्ट होगा। उसके बाद मतलब इसमें एक चीज़ और ऐड हो जाए हो जाएगी, यानी कि आ, कह सकते हैं कि आपका दो हज़ार चौबीस के लास्ट में या पच्चीस के दिसंबर पच्चीस के जनवरी में जो पेपर होगा सीटेट का, उसमें आपका टीजीटी पीजीटी यानी कि नौ से बारह तक के लिए भी एक अलग अलग परीक्षा हुआ करेगी, जैसे कि सीटेट की अब होती है, ठीक है। ये जैसे कि राजस्थान में होता है और आपका एमपी में होता है, बिहार में होता है, हरियाणा में होता है, यानी कि एसटेट टाइप में कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, वो सारी डिटेल बाद में बताई जाएगी।
तो फिलहाल आपको दोस्तों इस बैच के अंदर क्या मिलने वाला है, जो फर्स्ट और सेकंड दोनों अगर कॉम्बो लेना चाहते हैं तो वो ग्यारह सौ नब्बे रुपये में बैच मिल रहा है। ये जो छूट है केवल 25 मार्च तक है और इसकी जो वैलिडिटी रहेगी बैच की वो एक साल रहेगी, यानी कि आपके लगभग दिसंबर तक ही ये पेपर, जो जो दिसंबर का पेपर आएगा वहां तक ये आपकी लगभग वैलिडिटी रहेगी। यानी कि ऐसा नहीं है कि ये आपका पेपर अभी जुलाई में हो जाएगा तो बैच आपको खत्म कर दिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप पेपर के बाद में भी इसको दोबारा पढ़ सकते हैं और पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट है तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है इस व्हाट्सएप पर आप जो है मैसेज कर सकते हैं, कॉल नहीं करेगा कोई भी, ठीक है। और एक खास बात है, विशेष बात दोस्तों, जो पेपर जो आपकी एप्लीकेशन की जो क्लासेस हैं, बहुत सारे विद्यार्थियों ने बैच ले लिया है, लेकिन जो विद्यार्थी ये अभी भ्रम में है कि सर क्लास नहीं चल रही है, तो वो क्लास जो है 20 मार्च से चलेंगी, आज 18 मार्च है, तो दोस्तों दो दिन और अभी रुकिएगा, मतलब एक दिन और बीच में है, तो 20 मार्च से एप्लीकेशन पर आपकी प्रतिदिन क्लास होंगी अलग अलग विषय की अलग अलग तरीके से, तो अब वो टाइम टेबल सेट कर दिया जाएगा, बता दिया जाएगा। इसमें लाइव क्लास मिलेंगी, क्लास के जो सीटेट का मॉक टेस्ट होगा दोस्तों, इसमें डाउट सेशन जो डाउट क्लासेस किया जाए की जाएंगी, जो पिछली बार भी होती रही है। बाइलिंगुअल आपको पढ़ाया जाएगा, केवल हिंदी को छोड़कर, मैं हिंदी केवल हिंदी में पढ़ाऊंगा, इंग्लिश में नहीं पढ़ाऊंगा, ना ही पढ़ाई जाती है, ठीक है। सीटेट नोट्स आपको मिलने वाले हैं दोस्तों, रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगी जो आपको लाइव हो जाएगी, उसके बाद उसको रिकॉर्डेड दिया जाएगा। और एक सबसे बड़ी खास और विशेष बात क्या है दोस्तों, इस बार इस बार सीटेट की जो सचिन सर की किताब है वो भी आपको मिलने वाली है इस बैच के अंदर ही। यानी कि इस बैच में एक्स्ट्रा क्या है, यानी कि किताब आपको अलग से खरीदने की कोई आवश्यकता नहीं है, इस बैच के साथ आपको सीटेट की किताब मुफ्त में मुफ्त में दी जाएगी। और पी वाई क्यूज जो एनसीईआरटी पर आधारित हैं वो आपको इसमें बैच में कराए जाएंगे, ठीक है। एप्लीकेशन नहीं चल रहा है तो आप एक उसको एक बार जो है लॉग आउट करके अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है, वो चल जाएगा, ठीक है। तो अब दोस्तों हिंदी की विषय सूची की बात कर लेते हैं कि हिंदी की विषय सूची में क्या क्या हमने करना है, क्या क्या हिंदी की विषय सूची में आना है, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर ध्यान रखना है आपको दोस्तों, दो भाग में जो है विषय को बांटा गया है। पहला जो भाग है दोस्तों यहाँ पर क्या है, हिंदी शिक्षण है जिसे हम पैडागॉजी बोलते हैं, जो कि पंद्रह नंबर की आनी है, ठीक है। हिंदी पैडागॉजी जो बोलते हैं वो पंद्रह नंबर की आनी है। हाँ बिल्कुल सही कहा, ये भंडारा नहीं है <laughs> ये डेमो है। चलिए दोस्तों ठीक है, तो हिंदी शिक्षण जो पैडागॉजी आएगी वो पंद्रह नंबर की आएगी, यही आपकी सबसे खास है। इस बार जो जनवरी में पेपर हुआ था, मतलब ये मान के चलिए पूरा का पूरा पेपर एकदम बढ़िया सा आया था, प्रश्न वो मजेदार आए थे बहुत बेहतरीन तरीके से, वो सारे मैं आपको हल करके बताऊंगा और किस तरह से आपको हल करना होता है। और जो दूसरा जो पंद्रह नंबर का जो भाग है उसमें गद्यांश आएगा और पद्यांश आएगा, आधा गद्यांश आएगा और आधा पद्यांश आएगा और उसी के अंदर व्याकरण भी आएगा पंद्रह नंबर का। तो आप लोग जो है बैच के अंदर भी या बैच के बाद भी दोस्तों ये सोचते हैं कि सर व्याकरण नहीं पढ़ा रहे हैं, व्याकरण पढ़ाइएगा सर, व्याकरण पढ़ाइए। अरे भैया जब व्याकरण कम आता है तो हम कहाँ से पढ़ाएं, मतलब जितना आपका चार छः नंबर का व्याकरण आएगा उतना आपको एप्लीकेशन के अंदर पढ़ा दिया जाता है। तो हिंदी के विद्यार्थी या अंग्रेजी के या किसी भी भाषा के विद्यार्थी हैं वो इस पर जोर ना दें कि उसका व्याकरण नहीं जो है पढ़ाया जा रहा है, या व्याकरण पर जोर देने लग जाते हैं कि व्याकरण ही पढ़ाइए। तो व्याकरण ज़्यादा नहीं आता है, उसमें जो है पंद्रह नंबर का तो शिक्षण आता है और पंद्रह नंबर के अंदर कुछ प्रश्न जो होते हैं गद्यांश पर आधारित होते हैं, कुछ पद्यांश पर आधारित होते हैं, उन्हीं के अंदर से कुछ एक समास पूछ लिया, एक संधि पूछ ली, एक विलोम शब्द, एक पर्यायवाची, एक विलोम शब्द, एक मुहावरा, एक, एक लोकोक्ति, इस तरह से उपसर्ग प्रत्यय पूछ लिया। ये पूछ लेता है कि क्वेश्चन एक पूछेगा, दो नहीं पूछेगा। अलंकार कभी कभी पूछ लिया साल दो साल में, दो चार साल में। तो यहां पर व्याकरण पर ज्यादा ध्यान नहीं देना है। और जो ये जो कवर होती है ना दोस्तों, ये वाली चीज जो कवर होगी आपका हिंदी शिक्षण, ये ध्यान रखना। आपको सीटेट पास करने का मैं बहुत अच्छा तरीका बता दे रहा हूं कि जो सीडीपी होती है, यानी कि जो सचिन सर पढ़ाएंगे या जो भी कहीं भी आप पढ़ रहे हैं, मैं आपको बता दे रहा हूं, सीधी सी बात है, सीडीपी जो होती है उस पर आधारित आपकी सारी भाषाएं होती है, चाहे आपकी हिंदी की पेडागोजी हो, चाहे अंग्रेजी की हो, चाहे संस्कृत की पेडागोजी हो, चाहे किसी और विषय की पेडागोजी हो, वो सीडी पर, सीडीपी पर ही आधारित होती है। सीडीपी आपने अच्छे से पढ़ ली तो आपकी आधा ये पूरा हो जाएगा, आधा कंप्लीट, और आधे और भाषाएं, मतलब जो भी अंग्रेजी है या उर्दू या जो भी आप जो भाषा पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो मतलब ये पेडागोजी आपकी जो सीडीपी होती है, सीडीपी पर आधारित होती है, ठीक है। तो बात करें दोस्तों हम हिंदी शिक्षण की, और हिंदी शिक्षण में इस वीडियो को लाइक शेयर किसने नहीं किया जरा बताना, जरा कसम से बताना, लाइक शेयर नहीं कर रहे हो बिल्कुल भी वीडियो को, एक बार तो कम से कम लाइक शेयर कर दो मेरे यारों। भाषा बालक व भाषा शिक्षण, जो हिंदी शिक्षण जो विषय सूची दी गई है एनसीईआरटी के द्वारा, उसमें क्या दिया गया है दोस्तों, यहां पर भाषा है, पहला जो अध्याय है भाषा है, बालक व भाषा शिक्षण क्या होता है, ठीक है। उसके बाद हम कराएंगे दोस्तों शिक्षण और शिक्षक, तो शिक्षण क्या होता है और उसमें शिक्षक की क्या भूमिका होती है, शिक्षक कितना अहम होता है। भाषा शिक्षण की विधियां इसमें कराई जाएंगी, ठीक है। मूल्यांकन एवं उपचारात्मक शिक्षण इसमें कराया जाएगा, ठीक है, सबको पता है यहाँ पर कितनी अच्छे अच्छे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। भाषाई कौशल और भाषाई विकार क्या होता है, इस पर कई सारे क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता है, ठीक है। और ये तो भाषाई विकार जो है, भाषाई कौशल भाषाई विकार जो है, हर एक जो है कह सकते हैं भाषा के अंदर आता है, चाहे अंग्रेजी हो, चाहे संस्कृत हो, चाहे कुछ भी हो। पाठ्य पुस्तक जो है आ, क्या होती है, उसमें बाल साहित्य क्या है और बहुभाषिकता क्या है, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, जो पिछली बार जो आया था जनवरी में परीक्षा हुई थी सीटेट की, वहां भी पूछा, ठीक है, ठीक है। हाँ, फ्री में क्लास चाहिए, लाइक शेयर नहीं करना है बस।
चलिए, शिक्षा में सूचना एवं तकनीकी का प्रयोग एवं डिजिटल शिक्षण शास्त्र जो होता है वो भी इसमें कराया जाएगा आपको, ठीक है। तो शिक्षा में जो सूचना एवं तकनीकी यानी कि आईसीटी जो वगैरह होती है, शिक्षा के अंदर उसकी क्या भूमिका है और डिजिटल पैडागॉजी यानी कि डिजिटल शिक्षण शास्त्र किस तरह से कराना है वो भी इसके अंदर कराया जाएगा, ठीक है। बहुत बहुत स्वागत है सभी का, वीडियो को लाइक शेयर कर देंगे मेरे टमाटर टमाटरी हो। चलो फिर आता है दोस्तों गद्यांश और पद्यांश, यानी कि जो आपका गद्यांश पद्यांश होता है, इसमें मैं आपको बता देता हूं कि गद्यांश जब आप भाषा दो चुनते हैं तो दोनों गद्यांश आते हैं और भाषा एक में हिंदी चुनते हैं तो एक गद्यांश आएगा और एक पद्यांश आएगा। ये बात ध्यान से सोच लेना, ठीक है। तो गद्यांश और पद्यांश कब आते हैं? जब भाषा एक में आप हिंदी चुनते हैं, ठीक है। ये आपको मैं एप्लीकेशन के अंदर और डिटेल में बता दूंगा आराम से, फिलहाल मैं आपको डेमो देने के लिए आया हूं, ठीक है। व्याकरण, तो व्याकरण मतलब वो गद्यांश पद्यांश के अंदर ही आता है, ठीक है। दो चार पांच नंबर का लगभग छह सात नंबर का या पांच छह नंबर का पूछ लेता है आपका व्याकरण, ठीक है। और इसी में से शब्दकोश आएगा, यानी कि विलोम शब्द होगा, पर्यायवाची हो सकता है, विलोम शब्द होगा, तत्सम तद्भव हो सकता है, उपसर्ग प्रत्यय हो सकता है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर लोकोक्ति मुहावरा भी हो सकता है, ठीक है। तो यहां से ये वाला प्रश्न आएगा, ठीक है। ओके, रिपोर्ट डन है बात। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों, जो विगत परीक्षा हुई थी 21 जनवरी 2024 में जो सीटेट हुआ था, उसमें से मैंने पूरा पेपर उठाकर यहां पर रखा है। पहले मैं आपको शिक्षण पढ़ाऊंगा यानी कि हिंदी पैडागॉजी, उसके बाद आपको गद्यांश पद्यांश कैसे कराते हैं वो भी समझाऊंगा, ठीक है जी। बिल्कुल प्रिया गौतम जी बहुत सही पहचाना। तो दोस्तों मिडिल स्तर पर अध्यापन करने वाली अध्यापक एक पाठ्य सामग्री यानी कि छोटी कहानी पठन के लिए देती है और कहती है कि सत्ता एवं न्याय के दृष्टिकोण, यहां से समझना है वो क्या कहती है कि सत्ता एवं न्याय के दृष्टिकोण में इस पाठ्य सामग्री के अर्थ व विचारों पर चर्चा करो। किस पर दोस्तों? सत्ता और न्याय के दृष्टिकोण में इस पाठ्य सामग्री जो उसने मैडम जी ने पाठ्य सामग्री दी है बच्चों को पढ़ने के लिए, और क्या कहती है कि सत्ता है और न्याय के दृष्टिकोण में इस पाठ्य सामग्री के अर्थ व विचारों पर चर्चा करो। अध्यापक अपने शिक्षार्थियों में किसका विकास करने की चेष्टा कर रही है, इस बात के माध्यम से, ठीक है, इस बात के माध्यम से जो मैंने रेखांकित किया है उसको ध्यान से पढ़ो, ठीक है। हाँ, यूट्यूब पर शेयर कैसे किया जाता है? जैसे तुम लोग वो इंस्टा की रील शेयर करते हो ना दोस्तों को, वहां तो नहीं पूछते होगे कि सर कि भैया ये शेयर कैसे हो गया, वहां तो बहुत जल्दी शेयर करते हो वीडियोस को। तो उच्च स्तरीय भाषा कौशल, समालोचनात्मक साक्षरता कौशल, समालोचनात्मक शिक्षण शास्त्र या समालोचनात्मक भाषा विकास। तो इसमें ये मैडम जी जो है क्या करने का प्रयास कर रही हैं, जल्दी से बताइए। वीडियो को लाइक शेयर भी करना।
हाँ जी, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों उच्च स्तरीय भाषा कौशल, समालोचनात्मक साक्षरता कौशल, समालोचनात्मक शिक्षण शास्त्र या समालोचनात्मक भाषा विकास, क्या करने का प्रयास ये कर रही हैं? बहुत बढ़िया। तो मैडम जी क्या करने का प्रयास कर रही हैं दोस्तों, फिर से समझते हैं कि एक मैडम जी ने अपनी कक्षा में मिडिल स्तर की क्लास है, ठीक है, उसमें क्या कर रही है मैडम जी, अपने बच्चों को कुछ छोटी कहानी या कोई सामग्री पढ़ने को दिया है और उसमें सत्ता एवं न्याय के दृष्टिकोण में इस पाठ्य सामग्री के अर्थ व विचारों पर चर्चा करें। यानी कि जो पाठ के अंदर है, कहानी के अंदर है, उसका इस राजनीति से, इस न्याय से क्या लेना देना है। तो ये दोस्तों एक प्रकार की समालोचना है। क्या है दोस्तों? एक प्रकार से समालोचनात्मक सोच है, ठीक है। लेकिन किस प्रकार से जुड़ेगी ये दोस्तों? साक्षरता कौशल, ठीक है, समालोचनात्मक साक्षरता कौशल है। इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि क्रिटिसाइज करना, किसी चीज को, किसी चीज की आलोचना करना। आलोचना का मतलब बुराई नहीं होता है, आलोचना ही से ही सम जमा आलोचना बना होता है। इसका मतलब होता है किसी चीज की समीक्षा करना, ठीक है। समालोचनात्मक मतलब क्रिटिसिज्म या कह सकते हैं सम, समीक्षा, यानी कि आपके पाठ के अंदर जो कहानी दी हुई है उसका राजनीति से, न्याय से क्या संबंध है, क्या लेना देना है। तो इससे बच्चा जो है अपने पाठ की कहानी को भारतीय राजनीति से, भारतीय न्याय न्याय से जोड़ेगा। तो उसी को कहते हैं समालोचनात्मक साक्षरता कौशल। यानी कि बच्चा अपने दृष्टिकोण से उस राजनीति को देखेगा, उस न्याय जो है न्याय व्यवस्था को देखेगा। इसी को कहते हैं साक्षरता कौशल। और किससे? समालोचना, यानी कि उसके अच्छे पक्ष और उसके बुरे पक्ष, यानी कि किसी भी पक्ष, किसी भी तथ्य के दोनों पक्षों पर चर्चा करना समालोचना कहलाता है, केवल बुराई नहीं कहलाता है। आलोचना का मतलब बहुत सारे विद्यार्थी क्या समझते हैं कि बुराई करना, नहीं, आलोचना का मतलब है अच्छे और बुरे पक्ष पर अपनी बिल्कुल तटस्थ, यानी कि जो है बिना पक्षीय बात रखना, उसको समालोचना कहते हैं। तो इस पाठ के माध्यम से मैडम जी ये कह रहे कि बेटा ये जो पाठ है ना, ये आप अब ये बताओ कि इस पाठ में जो भी कुछ दिया है उससे राजनीति कैसी है या भारत की न्याय व्यवस्था कैसी है। तो इसको जोड़ना, ठीक है, भारत की राजनीति व्यवस्था से जोड़ना, और बच्चे अपने दृष्टिकोण से जोड़ेंगे तो बच्चे को और अच्छे से समझ में आएगा कि भारतीय राजनीति के माध्यम से हम क्या क्या चीजें सीख सकते हैं। चलिए आगे। तो दोस्तों क्रिटिस जो क्रिटिकल पेडागॉजी या समालोचनात्मक शिक्षा शास्त्र का इस्तेमाल भी सीखने सिखाने में होता है। दोस्तों मैंने यहां पर आपको अभी जो बताया था, मैंने बताया था समालोचनात्मक साक्षरता कौशल, लेकिन यहां पर शिक्षा शास्त्र जो है कि ये भी महत्वपूर्ण बिंदु है साथ में, इसको भी मैं आपको बता देता हूं।
कि क्रिटिकल पेडागॉजी या समालोचनात्मक शिक्षा शास्त्र का इस्तेमाल भी सीखने सिखाने में किया जाता है। लेकिन इसका मुख्य सरोकार मतलब जो उद्देश्य है इस बात से है या लेना देना इस बात से है कि ज्ञान को किस तरह रचा जा सकता है और इसे सीखने वालों तक किस तरह पहुंचाया जा सकता है, मतलब ज्ञान को किस तरह से डेवलप किया जा सकता है, ज्ञान को किस तरह से नवनिर्मित किया जा सकता है और जो बच्चा सीखने वाला उस तक कैसे डिलीवर यानी कि पहुंचाया कैसे जा सकता है। तो यहां पर क्रिटिकल यानी कि समालोचनात्मक शिक्षा शास्त्र का मतलब तो ये हो गया। लेकिन समालोचनात्मक साक्षरता कौशल का मतलब यह है कि कक्षा के अंदर या जो चीज सीखी जा रही है उसको हम अपने दृष्टिकोण से सही गलत का निर्णय कैसे ले सकते हैं। ठीक है, टाइम टेबल अभी सूचित नहीं किया गया है दोस्तों। चलिए, अंतरभाषिक पहचान क्या है? अंतरभाषिक पहचान दोस्तों, शिक्षार्थी की यह समझ कि विभिन्न भाषाओं का अधिगम विभिन्न योग्यताओं का आधार या सम आश्वासन है। शिक्षार्थी के निर्णय आ, कुछ तो सहजात भाषा में है और कुछ लक्ष्य भाषा में समान होते हैं, या फिर शिक्षार्थी के निर्णय सहजात भाषा में कुछ और लक्ष्य भाषा में कुछ असमान होते हैं। शिक्षार्थी का यह निर्णय कि सहजात भाषा का ज्ञान द्वितीय भाषा के अधिगम में अवरोध पैदा करता है। तो दोस्तों ये अंतरभाषिक पहचान क्या होती है बताइए। हाँ अच्छा जी साहब, लाइक शेयर नहीं करोगे? बहुत बढ़िया है, सीटेट हो गया, 108, 18 और 110 नंबर आए, क्या बात है, चलिए बहुत बढ़िया। हाँ जी दोस्तों, तो अंतरभाषा पहचान, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, स्वागत है दोस्तों सभी का। तो दोस्तों अंतरभाषा पहचान वो भाषा होती है जब शिक्षार्थी के निर्णय, जो शिक्षार्थी डिसीजन लेता है, शिक्षार्थी जो सोचता है या शिक्षार्थी जो बात कर रहा है या कुछ भी उसमें भाषा के माध्यम से अपनी प्रक्रिया कर रहा, व्यक्त कर रहा है, तो शिक्षार्थी के निर्णय कुछ तो सहजात भाषा, सहजात का मतलब होता है जो जन्मजात भाषा होती है, जिसे हम कह सकते हैं मातृभाषा जो हो सकती है, क्षेत्रीय भाषा हो सकती है। तो शिक्षार्थी के निर्णय कुछ तो सहजात भाषा में और कुछ लक्ष्य भाषा में समान होते हैं, मतलब दो अलग अलग भाषा या एक से अधिक भाषाओं के बीच की जो कड़ी होती है, होता है ना कि जैसे बच्चे ने बच मात्र जो हिंदी भाषी क्षेत्र में जन्म लिया, आप भी हिंदी भाषी क्षेत्र से हैं और आप लक्ष्य भाषा यानी कि अंग्रेजी भाषा सीखना चाहते हैं, आप अंग्रेजी भाषा को टारगेट कर रहे हैं, तो टारगेट लैंग्वेज यानी कि उर्दू भी हो सकती है, अंग्रेजी भी हो सकती है। तो दूसरी भाषा और अपनी भाषा के बीच की जो कड़ी होती है उसको हम अंतरभाषिक पहचान कहते हैं, यानी कि दोनों में कॉमन कुछ समानता तो होगी ना, कुछ ना कुछ।
तो उन दोनों में जो समानता होती है उसको हम अंतर्भाषिक पहचान कहते हैं। ठीक है, जैसे अंतर्भाषा यानी कि इंटरलिंगुअल, ठीक है, इंटरलैंग्वेज कह सकते हैं, इंटरलिंगुआ कह सकते हैं, का अर्थ है अनेक भाषाओं के मध्य एक सर्वनिष्ठ भाषा। ठीक है, सर्वनिष्ठ भाषा मतलब होती है कि जिस भाषा के माध्यम से दोनों भाषाओं के बीच में हम पुल बना सकते हैं, ब्रिज बना सकते हैं, जिसके माध्यम से हम एक भाषा से दूसरी भाषा में पहुंच सकते हैं, यानी कि कहीं ना कहीं बीच की कड़ी के माध्यम से। जैसे कि कुछ चीजें हिंदी में और अंग्रेजी में समान होती है सीखने के माध्यम में, ठीक है, जब हम हिंदी से अंग्रेजी को सीखते हैं तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो बीच का जो है फासला को कम करती हैं, ब्रिज बनाती हैं, उसी को हम सर्वनिष्ठ भाषा या जो है हम अंतर्भाषा कहते हैं। यह एक अंतरराष्ट्रीय मददगार भाषा है, चूंकि यह भाषा दूसरी भाषा से सर्वथा पृथक होती है, अलग होती है, अतः ऐसी भाषा स्वाभाविक न होकर कृत्रिम हुई हो सकती है, मतलब बनावटी। जैसे मान के चलिए आप इंग्लिश बोलते हैं, इंग्लिश बोलते हैं ना, आधी अंग्रेजी आधी हिंदी, ये बनावटी भाषा है, इसको इंग्लिश कहते हैं, तो इसी को हम अंतर्भाषा कह सकते हैं। ठीक है, क्या कहेंगे? अंतर्भाषा। इंग्लिश होती है ना, आप इंग्लिश बोलते हैं कि light, oh my God light चली गई, तो चली गई तो हिंदी में ओ माय गॉड, और लाइट अंग्रेजी के शब्द हैं, तो इसी को इंग्लिश कहते हैं, तो इसी को हम पर, जो है एक अंतर्भाषा कह सकते हैं। ठीक है, <clears throat> चलिए, एक भाषा अध्यापक अंग्रेजी में कहानी सुनाती है। ठीक है, अब ये जो छोटी सी मैडम है ये क्या सुना रही है? अंग्रेजी में कहानी सुना रही है, और शिक्षार्थियों से कहती हैं कि उन्हें जो भी भाषा आती है, मतलब बच्चों को जो भी भाषा आती है, अंग्रेजी, फारसी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, गुजराती, बंगाली, पंजाबी, जो भी आती है, उस भाषा में यह कहानी समूह में सुनाए, फिर कक्षा की सामान्य भाषा में यही कहानी सुनाए। तो पहले तो अंग्रेजी में सुनाई, फिर मैडम जी ने कहा अपनी भाषा में सुनाओ, फिर कहा कि कक्षा की जो भाषा है फिर उसमें सुनाओ। ठीक है, और जो जो भी भाषा आप बोलोगे उसको ग्रुप में सुनाना है, ग्रुप में ग्रुप में समझाना है। ठीक है, इस शिक्षण शास्त्रीय युक्ति को किस रूप में जाना जाता है? यानी कि एक मैडम जी ने अपनी कक्षा में एक कहानी अंग्रेजी में सुनाई और बच्चों से कहा बेटा जो भी आपको भाषा आती है उस भाषा में ये अंग्रेजी वाली कहानी सुना दो बच्चों को सबको कक्षा में, कि ठीक है मैडम जी। उसके बाद फिर आपको जो कक्षा के अंदर भाषा बोली जाती है उसमें सुनाना है। मान के चलिए एक बच्चा पंजाबी का है या एक बच्चा आपकी मैथिली भाषा का है, मैथिली बोली का है, तो वो बच्चा अंग्रेजी में, मैडम ने अंग्रेजी में कहानी सुनाई, मैथिली में बच्चे ने पूरी कक्षा में कहानी सुना दी, लेकिन हिंदी में, हिंदी अंग्रेज जो इस कक्षा की भाषा है, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं दोस्तों? परभाषा। बिल्कुल सही कहा, परभाषा। क्या कहेंगे दोस्तों? परभाषा क्या कहेंगे साथियों? परभाषा व्यवहार या ट्रांसलैंग्वेजिंग, ठीक है। यानी कि इसमें क्या होता है दोस्तों, एक भाषा से अधिक भाषाओं में स्थानांतरण करना होता है हमें। <clears throat> पहले अंग्रेजी में सुनाई, फिर बच्चे ने अपनी मातृभाषा में वो कहानी सुनाई, और फिर जो कक्षा के अंदर मान के चलो कोई भी और भाषा में भाषा प्रयोग होती है, उस भाषा में उस कहानी को ट्रांसलेट जो है ट्रांसलेट किया जा रहा है। मतलब बच्चे के द्वारा ही, अपने द्वारा, खुद के द्वारा अगले अलग अलग भाषाओं में उसको ट्रांसलेट किया जा रहा है, यानी कि परभाषा व्यवहार इसको कहा जाएगा, ठीक है। अब ये होता क्या है थोड़ा सा समझ लेते हैं कि ट्रांसलैंग्वेजिंग एक भाषा से दूसरी भाषा में जाना होता है। पहले अंग्रेजी में, फिर बच्चा दूसरी भाषा में गया जो बच्चे को भाषा आती है, फिर तीसरी भाषा कौन सी आई जो उस क्लास की भाषा है, तो तीन भाषाओं में ट्रांसलेट हुआ ना उसने, एक भाषा से दूसरी भाषा में जंप किया, फिर तीसरी भाषा में जंप किया, तो ठीक है, एक भाषा से दूसरी भाषा में जाना। जैसे कि कहते हैं ना कि एक एक जैसे आ, होता ना समय समय घड़ी, यानी कि समय, वो देखिए होगे एवेंजर्स मूवी, एक यूनिवर्स से दूसरे यूनिवर्स में चले जाते हैं, तो ऐसे ही एक भाषा से दूसरी भाषा में चला जाना। एक कक्षा में एक से अधिक भाषाओं का प्रयोग उपयोग करने की, ठीक है, एक शैक्षणिक प्रक्रिया को संदर्भित करता है। संदर्भित मतलब शैक्षणिक प्रक्रिया, ये जो आपके ना संदर्भित करना, शैक्षणिक प्रक्रिया, यहां पर आपको दिक्कत होगी। एप्लीकेशन के अंदर आपको मैं पूरा एक तरीके से चार्ट बना के दूंगा इसका, जिससे कि आपको ना ये जो शब्द जो है, दिक्कत जहां आती है शब्दों में, वो शब्द बिल्कुल आसान हो जाएंगे आपके लिए, बहुत सरल हो जाएंगे, यानी कि आप बहुत सरलता से उन शब्दों की को का अर्थ समझ सकते हैं, ठीक है, ठीक है। या इसका उपयोग यह बताने के लिए किया जाता है कि द्विभाषी अपने भाषाई संसाधनों का उपयोग, ठीक है, अपने आसपास की दुनिया को समझने और बातचीत करने के लिए किस प्रकार से करते हैं। मतलब द्विभाषी मतलब जिनको दो भाषाएं आती हैं, वो दो भाषा वाले बच्चे, ठीक है, अपने संसाधन मतलब जो उनको आता है, जो उनके पास कंटेंट है, जो उनके पास टेक्निक है, उस टेक्निक का उपयोग अपने आसपास के लोगों में कैसे कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा लाइट हो रहा है ना ज्यादा, चलो कोई नहीं, अगले पेज पर थोड़ा ये कलर थोड़ा दिक्कत कर रहा है, आगे से मैं दूसरा चेंज कर दूंगा। चलो ये तो देखा होगा। कक्षा सात को अध्यापक अध्यापिका जोड़ियों यानी कि पेयर में कार्य करने वाली गतिविधि करवा रही है। मतलब कक्षा सात की एक मैडम जी हैं, वो कक्षा सात के बच्चों को जोड़ों में जोड़े में बिठा रही हैं। जोड़े, रब ने बना दी जोड़ी, किस किस की जोड़ी बनी, तो जोड़ी बना के कक्षा में बिठा रही है, ठीक है, जिसमें सभी जोड़ियां जो दो को दस वाक्यों की कहानी पर कार्य करने के लिए देती है। सभी जोड़ी, एक जोड़े को दस वाक्य, फिर दूसरे जोड़े को दस वाक्य, फिर तीसरे जोड़े को दस वाक्य, हर एक जोड़े को दस दस वाक्य की छोटी छोटी कहानी देती है। पहली जोड़ीदार पहला वाक्य पढ़ती है, तो पहली जोड़ीदार पहला वाक्य पढ़ती है और दूसरी जोड़ीदार जो है उस वाक्य को लिखती है। तो पहला जोड़ा जो है वाक्य पढ़ेगा, दूसरा जोड़ा उस वाक्य को लिखेगा, ठीक है।
अब दूसरी जोड़ीदार, जो दूसरा जोड़ा जिसने वाक्य पहले वाले का वाक्य लिखा था, तो दूसरा जोड़ा क्या करेगा, दूसरा वाक्य पढ़ती है, तो दूसरा जोड़ीदार दूसरा वाक्य पढ़ेगा और पहले वाला उसको लिखेगा, ठीक है। और पहली जोड़ीदार उस दूसरे वाक्य को लिखती है। तो पहले ने वाक्य बोला, दूसरे ने लिखा, और जो दूसरे ने वाक्य बोला वो पहले ने लिखा, ठीक है। इसी तरह से दोनों जोड़ीदार कहानी पूरी करते हैं। बाद में वे मूल कहानी से अपने लिखे हुए उन जो है वाक्यों की तुलना करते हैं। तो इस गतिविधि को क्या कहेंगे दोस्तों? पारस्परिक श्रुतलेख, पारस्परिक लेखन, पारस्परिक श्रवण या वाक्य श्रुतलेख, क्या कहेंगे? जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे। लाइक शेयर कर दो जल्दी से। ये तो दिख रहा होगा ना, थोड़ा सा ब्राइटनेस कम कर लो आप लोग, छाया में बैठ जाओ, अंधेरे में बैठ जाओ, थोड़ा सा अंधेरा कायम रहे, दिख जाएगा। तो दोस्तों क्या कहेंगे उसको, फटाफट से बताइए। बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया, शाबाश। तो पारस्परिक सुनकर जो लिखा गया है, ठीक है, पारस्परिक श्रुत लेख उसको कहेंगे। मेरे टमाटर टमाटरियों क्या कहेंगे दोस्तों? पारस्परिक श्रुत लेख कहेंगे। पारस्परिक मतलब होता है एक दूसरे से, श्रुत मतलब सुनकर लिखना, ठीक है, श्रुत मतलब होता है सुनना, लेख मतलब लिखना, सुनकर लिखना, यानी कि एक दूसरे से सुनकर वो लिख रहे हैं। तो मतलब कक्षा के अंदर कई सारे जोड़े बनाए गए, तो एक जोड़ा एक वाक्य बोलेगा तो दूसरा जोड़ा उस वाक्य को लिखेगा, ठीक है। तो बात समझ में आई? तो इस तरह से क्या होता है, हम इसको पारस्परिक श्रुत लेख कहते हैं। और जब उनके द्वारा वो चीजें लिखी गई पूरी, जब वो लिखी गई तो लिखने के बाद उस कहानी को वो जो है वास्तविक कहानी से मेल करते हैं, तो उनमें कितना अंतर है, कितनी गलतियाँ हैं, ये जो है इस कहानी के लिखने के बाद पता चलता है। तो उन्होंने सही सुना, सही लिखा, तो इसको हम कैसे समझ सकते हैं? पारस्परिक पारस्परिक श्रुत लेख के माध्यम से, ठीक है। चलो भाई, चलो मेरे गोलगप्पे हो आ गए। एक शिक्षार्थी किसी विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए, एक शिक्षार्थी किसी विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए, कौन सी दोस्तों? विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए समाचार पत्र से समाचार पढ़ती है। इस पठन को क्या कहेंगे? अध्ययन कौशल, समालोचनात्मक चिंतन, सरसरी तौर पर पठन या बारीकी से पढ़ना, क्या कहेंगे? क्या कहेंगे मेरे गोलगप्पे गोलगप्पे आओ बताओ जल्दी से। यानी कि कोई एक विद्यार्थी है, वो क्या करती है मैडम जी, बच्ची है, लड़की है, छोटी सी नन्ही मुन्नी बच्ची है, वो समाचार पढ़ती है एक विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए। जब कहा गया ना विशिष्ट जानकारी, तो विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए सरसरी तौर पर नहीं पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ये सी लगा रहे हैं उत्तर भाई, त्यारा भला हो जाए त्यारा।
जब हम विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए समाचार पत्र को पढ़ रहे हैं तो हम उसे बारीकी से पढ़ना कहेंगे, ठीक है। विशिष्ट जानकारी का मतलब हो गया उसको हमें गहराई से पढ़ना पड़ेगा, बारीकी से, बारीकी से एक एक शब्द को ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, बारीकी से। बहुत बढ़िया, शाबाश। इसी बात पर करो लाइक शेयर वीडियो को। अब इसका मतलब क्या होता है थोड़ा सा दोनों को समझ लेते हैं। किसी पाठ्य सामग्री में विशिष्ट तथ्यों या सूचना को ढूँढने के लिए, ठीक है, यह पठन प्रक्रिया, यानी कि कौन सी दोस्तों, बारीकी से पढ़ना, ठीक है, ठीक है। तो किसी पाठ्य सामग्री में विशिष्ट तथ्यों या सूचना को ढूँढने में यह पठन जो है पठन प्रविधि प्रयोग में लाई जाती है। जैसे समाचार पत्र में नौकरी के लिए विज्ञापन, जैसे मान के चलिए अब तो ऑनलाइन ही बहुत सारी वेबसाइट आती हैं जिन पे आप जो है अपना जैसे सीटेट का सीटेट के फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो आप ध्यान से पढ़ेंगे कितनी एज है, जनरल कैटेगरी के लिए कितनी फीस है, कौन सी लास्ट डेट है, कौन सी डेट शुरुआती है, तो सीटेट में क्या क्या मानना चाहिए, बीएड वैलिड है या नहीं है, कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के लिए कौन कौन सी डिग्री चाहिए, कक्षा छह से कक्षा आठ तक के लिए कौन सी डिग्री चाहिए। तो आप इसको बारीकी से क्या कैसे पढ़ रहे हैं, इसको गहराई से पढ़ रहे हैं, ठीक है, इसी को कहते हैं बारीकी से पढ़ना। तो वो विशिष्ट जानकारी है ना आपकी, आप विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए उसको बारीकी से पढ़ते हैं, ठीक है। तो समाचार पत्र में कोई विज्ञापन आया उसको बारीकी से पढ़ना है। इसके अंतर्गत विषय के ज्ञान को आत्मसात किया जाता है, मतलब उसको गहराई से पढ़ा जाता है, ठीक है। चलिए अब दूसरी चीज है दोस्तों सरसरी तौर पर पढ़ना, ठीक है। क्या दोस्तों, सरसरी तौर पर पढ़ना, ठीक है, स्कीमिंग कहेंगे या सरसरी तौर पर करना, ठीक है। सामग्री की मोटे तौर पर जानकारी लेने या उसका सारांश जानने के लिए पढ़ाई की जाए, इसकी जो है स्कीमिंग तकनीकी से सबसे कारगर होती है, जिससे पूरी किताब पढ़ने में लगने वाला जो समय है वो कम हो जाता है, ठीक है। पंद्रह जो दस पंद्रह प्रतिशत जो है लगभग जो टेक्स्ट जो है कम हो जाता है। मान के चलिए पेपर के लास्ट टाइम पे आपको, पेपर के लास्ट टाइम पे क्या करना होता है, गहराई से तो पढ़ेंगे नहीं, बारीकी से तो पढ़ेंगे नहीं, पेपर के लास्ट टाइम में कर कर करके मतलब हेडिंग देखा, हेडिंग में क्या क्या लिखा है, हेडिंग में सब हेडिंग कौन कौन से, फटाफट फटाफट से देख लिया, उसको कहते हैं सरसरी दृष्टि से, सरसरी नजर मार लेना, ठीक है, इसको कहते हैं। चलिए, व्याकरण के शिक्षण में प्रक्रियात्मक ज्ञान क्या है, व्याकरण के शिक्षण में प्रक्रियात्मक ज्ञान क्या है बताइए। भाषा और उसकी संस्कृति को जानना, यह जानना कि व्याकरणिक प्रश्न तत्वों, प्रश्न या तत्वों को कैसे किया जा सकता है, व्याकरणिक तत्वों के बारे में ज्ञान या व्याकरणिक तत्वों के नियमों को जानना। व्याकरणिक शिक्षण के शिक्षण में प्रक्रियात्मक ज्ञान क्या होता है, ठीक है, प्रक्रियात्मक ज्ञान किसमें, व्याकरण के शिक्षण में। तो व्याकरण का शिक्षण जब होता है ठीक है, क्या दोस्तों, व्याकरण के शिक्षण में जो प्रक्रियात्मक ज्ञान होता है उससे क्या मतलब है आपका? बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत सारे विद्यार्थियों का सही आ रहा है। नहीं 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 नहीं, डी वाला नहीं आएगा। अरे रे, गलत कर दिया भैया। चलो तो दोस्तों यहां पर जो उत्तर हो जाएगा, जब व्याकरण के शिक्षण में प्रक्रियात्मक ज्ञान का मतलब यह होता है कि यह जानना कि व्याकरणिक प्रश्नों या तत्वों को कैसे किया जाए, ठीक है, व्याकरण के प्रश्नों को कैसे हल किया जाए, ठीक है, या उनके तत्वों को कैसे समझा जाए, यह होता है व्याकरण के शिक्षण में प्रक्रियात्मक ज्ञान। प्रक्रिया मतलब नहीं समझ रहे हो आप लोग, प्रक्रिया प्र जमा क्रिया, यानी कि जो आपके सामने प्रश्न दिया गया है, जो आपके सामने प्रश्न दिया गया है उसकी प्रतिक्रिया में आप कैसे आ, जो है रिएक्ट करेंगे या उसका उसकी प्रतिक्रिया कैसे होगी। जब आपके सामने कोई प्रश्न रखा जाता है और प्रश्न का फिर जो है आप उत्तर देते हैं, तो यानी कि जब व्याकरण का प्रश्न रखा गया या व्याकरण के तत्वों तत्वों को आपके सामने रखा गया तो उसके प्रति आपका ज्ञान कैसा है या उसको हम हल कैसे कर सकते हैं, इसी को कहते हैं व्याकरण के शिक्षण में प्रक्रियात्मक ज्ञान। यानी कि व्याकरण के प्रश्नों को कैसे हल किया जाए, व्याकरण के तथ्यों को कैसे समझा जाए। ठीक है टमाटरो, चलो व्याकरण सीखने में प्रक्रियात्मक ज्ञान का तात्पर्य यह समझना है कि व्याकरणिक रूप जो है उपयोग में कैसे कार्य करता है, ठीक है, उपयोग में कैसे कार्य करता है और उसे कैसे लागू किया जाए, मतलब उसको कैसे हम लागू कर सकते हैं, नियमों को कैसे समझ सकते हैं, प्रश्नों को कैसे हल कर सकते हैं, यह किसी विशिष्ट कौशल या कार्य को कैसे निष्पादित किया जाए। निष्पादित का मतलब होता है कैसे उसको हम जो है निष्पन्न करना, यानी कि एक तरीके उसको प्रस्तुत करना कह सकते हैं या उसको हम कैसे लागू करना कह सकते हैं, सरल भाषा में लागू करना, इसका ज्ञान है और इसे तरीकों, प्रक्रियाओं या उपकरणों के संचालन में संबंधित ज्ञान माना जाता है। यानी कि जो हिंदी या हिंदी के जो प्रश्न होते हैं या किसी भी व्याकरण के प्रश्न होते हैं, उन व्याकरण के प्रश्नों को किस तरह से हल किया जाए, उनके नियम कैसे होते हैं, उनके नियमों को जैसे मान के चलिए संधि है तो संधि का नियम क्या होता है, दीर्घ संधि का नियम होता है जब बड़े का मेल बड़े से होता है तो दोनों का मिलकर दीर्घ हो जाता है, तो एक नियम है, तो इस नियम को हम किस पर लागू करें और कैसे हल करें, यह होता है व्याकरणिक प्रक्रियात्मक ज्ञान। ठीक है, चलो भाई मेरे गोलगप्पे गोलगप्पे आओ। अगला है, ये कलर नहीं दिख रहा ना आपको, थोड़ा दिक्कत हो गई भाई, गड़बड़ हो गया, चलो कोई नहीं, मैं पढ़ के बता रहा हूं। कक्षा छह की शिक्षार्थी श्रेया है, कक्षा छह की शिक्षार्थी दीपा है, मान के चलिए आप में से रागनी हुई, दीपा हुई, मोनिका हो गई, मोट चलो ठीक है। तो कक्षा छह की शिक्षार्थी दीपा, शिक्षार्थी अपने पिता के संस्था स्थानांतरण मतलब पिताजी का ट्रांसफर के कारण पंजाब से, पंजाब के जालंधर से तमिलनाडु के मदुरई में पहुंच गई। ठीक है, मतलब रिया के पिताजी का ट्रांसफर पंजाब से तमिलनाडु के मदुरई में हो गया है। ध्यान से समझना। वह मातृभाषा के कारण, अब उसकी मातृभाषा कौन सी है? पंजाबी। तो मातृभाषा के कारण पंजाबी जानती है और विद्यालय में द्वितीय भाषा के रूप में अंग्रेजी को जानती है। तो उसकी रिया की मातृभाषा कौन सी हो गई? रागनी की मातृभाषा कौन सी हो गई? पंजाबी। ठीक है, और दूसरी मातृभाषा टारगेट लैंग्वेज यानी कि जो लक्ष्य भाषा थी अंग्रेजी, तो दो भाषा को जानती है। अब उसके पापा का ट्रांसफर, पूजा जी के पापा का ट्रांसफर कहाँ हो गया? मदुरई में हो गया, रेलवे में पापा जी इनके आरपीएफ में मान के चलो। ठीक है, तो मदुरई में हो गया। अब मदुरई में तो तमिल भाषा बोली जाती है भाई। तो अब इन्होंने क्या किया, रिया ने जो है सपना ने या जो भी है अपने, उन्होंने अपने पड़ोसियों की मदद से तमिल बोलना सीख लिया। पड़ोसियों की मदद से सीखा है, कहीं कॉलेज में, कहीं यूनिवर्सिटी में, कहीं ट्यूशन लेने नहीं गई है वो तमिल भाषा का, तो उन्होंने अपने पड़ोसियों से तमिल भाषा बोलना, पढ़ना, लिखना सीख लिया। ठीक है, ओके रिपोर्ट है। इसके द्वारा जानी गई जो भाषा है के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, मतलब समझना ध्यान से। मातृभाषा उसकी पंजाबी है, दूसरी भाषा अंग्रेजी सीखी थी स्कूल में, फिर जो तीसरी भाषा है वो पड़ोसियों से सीखी है तमिल भाषा, कहीं स्कूल में कहीं कोचिंग में नहीं सीखी है, किसी मास्टर से इल्ले पिल्ले नहीं किया है। तो बात समझ में आई। तो अब इनके भाषा सीखने के जो कथन है उसको ध्यान से सुनना है। अंग्रेजी भाषा अर्जन और पंजाबी तथा तमिल भाषा अधिगम में आएंगी। ठीक है, ध्यान से समझना। अंग्रेजी भाषा अर्जन है और पंजाबी तथा तमिल भाषा अधिगम है, या फिर पंजाबी और तमिल भाषा अर्जन में है और अंग्रेजी भाषा अधिगम में है, या फिर तमिल भाषा अर्जन में है और अंग्रेजी तथा पंजाबी अधिगम में है, या फिर सभी तीनों भाषाएं पंजाबी तमिल अंग्रेजी अधिगम के अंतर्गत आएंगी। बताइए जल्दी से क्या होवेगा। बहुत ही बढ़िया, शाबाश, वेरी गुड। देखो बहुत सारे विद्यार्थियों का अच्छा उत्तर आ रहा है। हाँ जी बिल्कुल, नहीं नहीं देखो सी नहीं होगा बिल्कुल भी। हाँ जी, तो बात समझ में आई। देखो यहां से ध्यान से समझिएगा, जो भाषा मातृभाषा होती है या अपने पड़ोसियों से स्वतः सीखी जाती है, बिना किसी टारगेट किए सीखी जाती है, माहौल में परिवेश में रहकर सीखी जाती है, तो उसको हम अर्जन कहते हैं। यानी कि उस लड़की ने, रिया ने, मोनिका ने, या रूपा ने या रुचि ने जो भाषा पंजाबी सीखी थी, पंजाबी थी, और तुसी की कर की गल है, और तुसी ग्रेट हो। पंजाबी और तमिल जो है अपने अड़ोसी पड़ोसियों से, मम्मी पापा से, मतलब ये तो अपने मम्मी पापा से सीखी, लेकिन ये तो पड़ोसियों से सीखी है ना, ये भी पड़ोसियों से सीखी थी। तो ये जो है माहौल में, परिवेश में रहकर सीखी, तो इसी को हम अर्जन कहते हैं, ठीक है। अपने आप भाषा यानी कि प्राकृतिक माहौल में सीखी है, ठीक है, तो उसी को भाषा अर्जन कहा जाएगा। <clears throat> लेकिन दोस्तों जो अंग्रेजी भाषा थी वो उसने टारगेट करके लक्ष्य भाषा बनाकर स्कूल में सीखी थी दूसरी भाषा के रूप में, तो उसी को हम अधिगम कहते हैं, ठीक है। क्या कहेंगे? उसी को हम अधिगम कहते हैं। तो भाषा अर्जन और भाषा अधिगम से प्रश्न आया था, तो भाषा अर्जन ये हो जाएगा, भाषा अधिगम ये हो जाएगा। मैं इसको अच्छे से बता देता हूं एक बार फिर से, ठीक है। तो भाषा अर्जन इस प्रक्रिया में बालक सुनकर जो है, सुनकर बोलकर भाषा, ठीक है, ग्रहण करता है। यह निरंतर परिमार्जन करता रहता है। परिमार्जन मतलब एक तरीके से कुछ ना कुछ उसमें सुधार करता रहता है। भाषा सीखने की प्रक्रिया में भाषा अर्जन की प्रक्रिया महत्वपूर्ण होती है। अर्जन में सामान्यतः अनुकरण की प्रवृत्ति, अनुकरण की प्रवृत्ति कह सकते हैं, दिखाई देती है। अनुकरण मतलब सामने वाला क्या बोल रहा है, जैसे छोटा बच्चा बचपन में कुछ गाली वाली सीख आया तो मम्मी पापा घर में कहते कहां से सीखा है गाली, कहां से सीखी है गाली, तो मतलब उसने किसी को देखा ना सीख बोलते हुए, तभी तो तय दिया ना, ऐसे तय दिया। तो बच्चा किसी को देखकर जब सीखता है या कोई किसी को देखकर सीखता है, उसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, भाषा अर्जन कहते हैं। माता पिता पिता से देखकर सीखता है या अपने पड़ोसियों से देखकर सीखता है, तो उसी को भाषा अर्जन कहते हैं। लेकिन भाषा अधिगम क्या होता है, दार्शनिक आधार पर नियमबद्ध प्रक्रिया। नियमबद्ध का मतलब होता है इसकी जो है व्याकरण भी सीख सकते, व्याकरण के नियमों का ध्यान रखना पड़ता है। इसको is am are was were कहाँ लगाने हैं, ये होता ना is am are was were, ये हम बचपन से सीखते हैं। हिंदी मीडियम वाले तो बेचारे इनमें निकल गई जिंदगी, हिंदी मीडियम वाले की सच बताएं तो, अंग्रेजी मीडियम तो शुरू से बचपन से फर्राटेदार अंग्रेजी बोलते हैं। हमारे हिंदी वाले कैसे होते हैं, is am are was were, when were have has का अंतर ही पता नहीं चलता था कभी कभी। तो ये नियमों को याद करने में लेकर लगी जिंदगी। तो इसी को नियम को जब याद किया जाता है, इसी को भाषा अधिगम कहा जाता है, कि जहां पर नियमबद्ध प्रक्रिया होती है, ठीक है। इस आधार में जब बालक को किसी भाषा का ज्ञान दिया जाता है, ठीक है, तो भाषा के व्याकरणिक नियमों का प्रयोग किया जाता है। अंग्रेजी में ऐसे होता ना, बचपन से कसम से बताओ जो हिंदी मीडियम वाले हैं, ऐसे होता ना is am are was were will will would, वही वुड और will third form second form first form ही नहीं पता चलती थी कभी जिंदगी में। तो वो जो है व्याकरणिक नियमों के माध्यम से और टारगेट लाइन की केंद्र लक्ष्य भाषा करके जो सीखी जाए उसको भाषा अधिगम कहा जाता है, ठीक है। इसमें बालक को भाषा का ज्ञान देने के लिए विभिन्न विधियों का प्रयोग किया जाता है। इसमें कोई विधि लागू नहीं होती, बिल्कुल फ्री स्टाइल कुश्ती होती है, जैसे नॉट आउट, ठीक है।
ओके रिपोर्ट है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है दोस्तों कोझिकोटी के एक विशेष समुदाय में, कोझिकोटी मतलब जो एक दक्षिण भारत में एक जगह है कोझिकोट, ठीक है, तो कोझिकोटी के एक विशेष समुदाय में बोली जा रही मलयालम, यानी कि जो है मलयालम भाषा का एक क्षेत्र है, तो तो बोली जा रही मलयालम इसी स्थान में दूसरी, ठीक है, दूसरों के द्वारा बोली जा रही मलयालम से थोड़ी सी भिन्न है। मतलब कोझिकोट एक जो जगह है वहां पर दो अलग अलग जगह हैं कोझिकोट के अंदर ही, तो एक जगह में दूसरी मलयालम है, दूसरी जगह में दूसरी मलयालम है, यानी कि दोनों मलयालम में थोड़ा थोड़ा अंतर है, ठीक है। विशेष समुदाय द्वारा बोली जा रही बोली जा रही मलयालम को किस रूप में जाना जाएगा? तो जो विशेष समुदाय है, ठीक है, तो ये जो दो अलग अलग मलयालम बोली जा रही है ये किस वजह से बोली जा रही है दोस्तों? ये दो भिन्न भिन्न भाषाएं हैं, मलयालम के दो प्रकार हैं, मलयालम की क्षेत्रीय बोली या मलयालम की सामाजिक बोली। ध्यान से समझना, मलयालम ये दो अलग अलग भाषाएं तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये मलयालम के ही दो रूप हैं। क्या समझिए, मलयालम के ही दो रूप हैं। और यहां जो बात कही गई है कि इसी स्थान में दूसरे दूसरों के द्वारा बोली जा रही मलयालम, तो एक जगह अलग लोग रह रहे हैं, दूसरी जगह दोनों अलग लोग रह रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। <laughs> तो यहां पर जो उत्तर जो माना गया है, वैसे तो एनसीईआरटी ने जो उत्तर आया है वो मैं बताऊं आपको, माना है मलयालम की सामाजिक बोली। क्या बोला है? मलयालम की सामाजिक बोली। और मैं आपको उत्तर यहां पर हमें यही मानना पड़ेगा कि मलयालम की सामाजिक बोली, ठीक है। कहीं कहीं डाउट होता है कि मलयालम की क्षेत्रीय बोली है। देखो मलयालम की जो क्षेत्रीय बोली है, मैं आपको बता दूं, मलयालम की क्षेत्रीय बोली अलग अलग होंगी, उनके नाम होते हैं। जैसे कि हिंदी की क्षेत्रीय बोली ब्रज, बुंदेली, कन्नौजी, ठीक है, और आपके पंजाबी सॉरी राजस्थानी में चार आ जाती हैं, जयपुरी, मारवाड़ी, मेवाती, ठीक है, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, भोजपुरी, मगही, मैथिली, ठीक है, कुमायूनी, गढ़पाली। तो कुल मिलाकर सत्रह बोलियां हैं, कौरवी, बांगरू, दक्षिणी, ब्रज, बुंदेली, कन्नौजी और दक्षिणी, ये जो है सत्रह अठारह बोलियां हैं हिंदी के अंदर। लेकिन यहां पर बोली का नाम कहीं नहीं आया है, ठीक है, मतलब यहां पर बोली का नाम नहीं आया तो इसलिए हम क्षेत्रीय बोली इसको नहीं लगाएंगे, ठीक है। क्या कहेंगे दोस्तों, समाज के द्वारा जो विशेष, कहा गया ना कि विशेष समुदाय द्वारा, तो विशेष समुदाय में दोस्तों समुदाय का मतलब होता है यहां पर सामाजिक बोली, ठीक है, क्या कहेंगे, समुदाय मतलब सामाजिक बोली। ओके रिपोर्ट है, डन है बात। चलिए, त्रिभाषा सूत्र के बारे में कौन सा कथन सही है? त्रिभाषा सूत्र से भी प्रश्न आया है भाई, ठीक है, तो त्रिभाषा सूत्र के विषय में प्रश्न कौन सा सही है मेरे गोलगप्पे देखो, मातृभाषा, घर की भाषा, अंग्रेजी प्रथम भाषा के रूप में होनी चाहिए, या फिर मातृभाषा या घर की भाषा या क्षेत्रीय भाषा प्रथम भाषा के रूप में होनी चाहिए, अंग्रेजी अंग्रेजी, हिंदी या घर की भाषा, स्थानीय भाषा का भाषा प्रथम भाषा के रूप में हो, या मातृभाषा, घर की भाषा या हिंदी प्रथम भाषा के रूप में हो। तो यहां पर त्रिभाषा सूत्र के विषय में कौन सा अर्थ सही है? हाँ जी बताइए। बहुत बढ़िया, अच्छा बहुत बढ़िया, पानी, हाँ जी। तो देखो दोस्तों बहुत सरल सा उत्तर है, जो कुछ लोग डी वाला उत्तर लगा रहे हैं थोड़ा ध्यान से समझ लो। मातृभाषा ठीक है, घर की भाषा ठीक है, हिंदी भाषा प्रथम भाषा के रूप में हो। भाई आप हिंदी क्षेत्र में रहते हो तो आपकी ही तो हिंदी भाषा प्रथम भाषा के रूप में होगी, लेकिन त्रिभाषा सूत्र जो है ये पूरे भारत पर लागू हो रहा है, तो त्रिभाषा सूत्र में हम हिंदी को प्रथम भाषा के रूप में क्यों रख सकते हैं? चाहे वो विद्यार्थी, चाहे जो बोलने वाला है वो हिंदी भाषा का हो ही ना बेशक। मान के चलिए त्रिभाषा सूत्र जो है पूरे भारत में लागू हो रहा है, तो भारत के अंदर अनेक भाषाएं बोली जाती हैं, बोलियां भी बहुत सारी बोली जाती हैं। अब ये सोचिए जब यहां पर आपने हिंदी प्रथम भाषा के रूप में मानी तो तमिल वाला बच्चा जो तमिल बोलेगा बचपन से तो उसकी मातृभाषा हिंदी कैसे हो जाएगी? जब बताइए आप सोचिए प्रथम भाषा कैसे हो जाएगी? तो ये वाला उत्तर गलत है, ये केवल आप लोगों के लिए लागू है। ये वाली जो बात है कि हिंदी प्रथम भाषा के रूप में होगी, और कहीं कहीं तो हिंदी भी नहीं होगी, ठीक है, जहां हिंदी भाषा है ही नहीं प्रथम भाषा के रूप में तो आप इसको कैसे लगा सकते हो? और अंग्रेजी जो है प्रथम भाषा के रूप में, मतलब कोई भी भाषा जिस भाषा का नाम आ जाए कि हिंदी या अंग्रेजी प्रथम भाषा के रूप में, प्रथम भाषा के रूप में, वो वाला विकल्प गलत हो जाएगा, यह ध्यान रखना। अंग्रेजी, हिंदी या किसी भी भाषा का नाम आए कि वो प्रथम भाषा के रूप में लागू हो तो नहीं। क्यों? क्योंकि या तो मातृभाषा या घर की भाषा या जो क्षेत्र की भाषा होगी वही प्रथम भाषा के रूप में लागू हो सकती है, और उसके अलावा कोई दूसरी भाषा प्रथम भाषा के रूप में लागू नहीं होगी। मतलब समझिए, या तो मातृभाषा जो मातृभाषा जो घर की भाषा है, ठीक है, या उस क्षेत्र में जो भाषा बोली जाती है वही प्रथम भाषा के रूप में लागू हो सकती है। अन्य कोई भाषा को आप प्रथम भाषा के रूप में लागू नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये जो है सब जगह सर्व सार्वभौमिक नहीं होती है। क्योंकि हिंदी भाषी क्षेत्र से अलग भी बहुत सारे, पंजाबी का बच्चा तो पंजाबी बोलेगा ना सही से बचपन से, ओ तेरी कुड़माई होगी नहीं होगी, है इस तरह से। तो कोठारी कमीशन ने 1964 में दोस्तों इस आयोग में त्रिभाषा सूत्र लागू किया था दोस्तों, ठीक है, त्रिभाषा सूत्र, ठीक है। इस प्रकार प्रतिपादित जो किया गया था क्या था कि प्रथम भाषा जो होगी मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा होगी, मातृभाषा, क्षेत्रीय भाषा या घर की भाषा, ठीक है, ठीक है, घर की भाषा।
तो दोस्तों यहां से समझना कि घर यहां पर किसी भी एक भाषा का नाम नहीं दिया गया है, ना तो अंग्रेजी, ना हिंदी, ना पंजाबी, ना गुजराती, ठीक है। तो किसी भी भाषा का नाम नहीं है, ये नियम नंबर एक है इसका। तो पहली भाषा के रूप में, प्रथम भाषा के रूप में कोई एक भाषा निश्चित नहीं है कि यही होनी चाहिए। उसकी जो घर की भाषा होगी, क्षेत्र की भाषा होगी, मातृभाषा होगी, वही प्रथम भाषा होगी, ठीक है। दूसरा है दोस्तों केंद्र की राजभाषा या सह राजभाषा, यानी कि हिंदी होनी चाहिए। राजभाषा कौन सी है? हिंदी। तो दूसरी भाषा के रूप में आप हिंदी अपना सकते हो यदि मातृभाषा हिंदी नहीं है तो। अगर आपने प्रथम भाषा के रूप में हिंदी अपनाई है तो दूसरी भाषा के रूप में आप, आप सह राजभाषा कौन सी है? अंग्रेजी हो जाती है। सह राजभाषा तो अंग्रेजी हो गई ना, सह राजभाषा अंग्रेजी और राजभाषा हिंदी, ठीक है। तो हिंदी राजभाषा होती है, राष्ट्रभाषा नहीं है, और सह राजभाषा अंग्रेजी है। तो अगर आपकी मातृभाषा हिंदी है तो आप सह राजभाषा दूसरी भाषा के रूप में अपनाएंगे। यदि आपकी मातृभाषा हिंदी नहीं है तो मतलब कोई भी तमिल है, पंजाबी है, बंगाली है, राजस्थानी, गुजराती है, तो दूसरी भाषा के रूप में आप हिंदी को अपनाएंगे। फिर तीसरी भाषा कौन सी हो जाएगी? एक आधुनिक भारतीय भाषा या विदेशी भाषा। तो विदेशी भाषा के रूप में आप अंग्रेजी अपना सकते हैं यहाँ, या अगर इन दोनों में अंग्रेजी, अगर किसी में भी अंग्रेजी नहीं आई है तो। और आधुनिक भारतीय भाषा मतलब जो भारत में अन्य भाषाएं बोली जाती है, पंजाबी हो सकती है, दक्षिण भारतीय भाषा हो सकती है, या आपकी शास्त्रीय भाषा भी हो सकती है। तो तीसरी भाषा के रूप में भी आप इसको अपना सकते हैं, ठीक है, कोई तीसरी। नीचे दिया गया अधिगम कार्य शिक्षार्थियों को भिन्न भिन्न समूहों में करने के लिए दिया गया है, अलग अलग समूह में करने के लिए दिया गया है, ठीक है। पता लगाइए कि शब्द संपदा, ठीक है, शब्द संपदा के अधिगम की इस गतिविधि को किस रूप में जाना जाएगा। निम्नलिखित में निम्नलिखित शब्दों से संबंधित शब्द और वाक्य का पता लगाइए। जैसे मान के तीन समूह दिए गए, एक परिवार शब्द का समूह दिया गया है, एक संबंध समूह का समूह दिया गया है, एक भावनाएं समूह दिया गया है, ठीक है, शब्द दे दिए गए अलग अलग। अब इसको हम शब्दजाल कहेंगे, थीम आधारित शब्दावली कहेंगे, या फिर शब्द समूह कहेंगे, या समूह शब्दावली कहेंगे, क्या कहेंगे? हाँ जी, हाँ जी जी, गुड आफ्टरनून जी, कैसे हैं सोलंकी जी? चलिए दोस्तों बहुत बढ़िया। तो नीचे दिए गए अधिगम कार्य शिक्षार्थियों को भिन्न भिन्न समूहों में करने के लिए दिया गया है। पता लगाइए कि शब्द संपदा के अधिगम की इस विधि, इस गतिविधि को क्या कहा जाएगा। तो परिवार का शब्द दिया है, संबंध का शब्द दिया है, एक भावनाएं शब्द दिया है, तो इसी को हम बहुत बढ़िया जो आपके थीम आधारित शब्दावली इसको कहते हैं, ठीक है।
थीम आधारित मतलब होता है कि किसी एक शब्द की थीम दी जाएगी, परिवार से संबंधित शब्द दे दिया, अब इस परिवार से जुड़ा हुआ ही कंटेंट बच्चे को इकट्ठा करना है या उससे संबंधित चीजें या शब्द इकट्ठे करने हैं। संबंध शब्द से जुड़े हुए शब्द इकट्ठे करने हैं बच्चे को, ठीक है। अच्छा, भावनाएं शब्द से जुड़े हुए शब्दों को इकट्ठा करना है। तो दोस्तों यहां पर ये जो अगर मान के चलिए कोई भी एक शब्द दे दिया जाए और कहा जाए कि इससे जुड़े हुए शब्दों को आपको जोड़ना है, इससे जुड़े हुए आपको वाक्य बनाने हैं, इससे जुड़े हुए चीजें बनानी है, तो उसको कहते हैं थीम आधारित, ठीक है। मतलब किसी एक शब्द की थीम दे दी जाती है और बच्चे को उसी थीम पर काम करना होता है, ठीक है। होता है ना बहुत सारे। अच्छा, ब्लू वर्ड नहीं दिख रहा है, लाल दिख रहा है ये वाला। चलो ब्लू ब्लू वाले जो है ना वो दस तक ही आएंगे, फिर थोड़ा अलग हो जाएगा चेंज, मतलब अगला वाला जो है चेंज हो जाएगा। थीम आधारित शब्दावली एक बार में ही कई विषयों से संबंधित शब्द सीखने में मदद करता है, ठीक है, एक बार में ही कई सारे। थीम आधारित शब्दावली प्रविधि से शब्दावली निर्माण आसान हो जाता है। मतलब निर्माण मतलब अलग अलग शब्दों को बनाना। जैसे कि मान के चलिए परिवार शब्द दे दिया तो परिवार, हाँ जो है समूह को, घर के सदस्यों से जुड़े हुए समूह को परिवार कहते हैं, या परिवार में इतने सदस्य होते हैं या इतने से इतने सदस्य भी हो सकते हैं, परिवार इस तरह से काम करता है, परिवार में एकता होती है, मतलब परिवार से जुड़े हुए वाक्य या परिवार से जुड़े हुए शब्द हम बना सकते हैं, ठीक है। तो बच्चे को आसानी हो जाती है क्योंकि उसको एक एक केवल इतना एक एरिया दे दिया जाता है कि परिवार से जुड़े हुए शब्दों को बनाना, उससे बाहर के शब्दों को आपको नहीं बनाना है, ठीक है। तो आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए बालक के रुचिकर विषयों, ठीक है, बालक के अनुभव के विषयों के चुनाव से इसे आरंभ करना चाहिए। मतलब जैसे बच्चे को जो चीज पसंद है, मान के चलिए खिलौने बच्चे को पसंद है, मान के चलिए कहानी बच्चे को, परिवार बच्चे को घर घर कह दें, बच्चे को कह दें बगीचा, बच्चा अगर जानता है, बच्चे को जिन चीजों में रुचि है, बच्चे से कहें लड्डू, खिलौने, चॉकलेट, कुरकुरे, दस रुपए दे तुरतुरे, बच्चे को बड़ी चीजें पसंद है। बच्चे को कहते chowmein, momos, pizza, burger, chilli potato, बच्चा बड़े चाव से उन चीजों पर बात करता है। बच्चे को कहें डोरेमोन, बच्चे को कहें सिंचैन, बच्चे को कुछ भी उससे संबंधित चीजें शब्द दे दो और उससे बच्चे को कहो कि बेटा इस पर कुछ अपने हिसाब से कहानी बनाओ, बेटा इसके हिसाब से आप जो है कुछ दस शब्द जोड़कर लिखो, तो बच्चा अपने आप करेगा। मेरे टमाटर ये बिल्कुल ठीक कहा जी। कुल क्वेश्चन का कलर मैं अलग कर देता हूं, देखो अब ठीक है, अब दिखेगा बिल्कुल। शिक्षण की वह विधि जिसमें अध्यापक और चार विद्यार्थी, अध्यापक है और चार विद्यार्थी विभिन्न भूमिकाओं के साथ एक सहयोगात्मक अधिगम समूह का गठन कर रहे हैं, मतलब अलग अलग, ठीक है।
आपको भी खिलौने पसंद है, अच्छा जी, अब दिख रहा होगा। तो शिक्षण की वह विधि जिसमें अध्यापक और चार विद्यार्थी विभिन्न भूमिकाओं, मतलब विभिन्न भूमिका मतलब रोल, रोल प्ले करना कहते हैं, रोल प्ले करना, विभिन्न भूमिकाओं के साथ एक सहयोगात्मक मतलब परस्पर अधिगम समूह का गठन करते हैं। पाठ्य वस्तु की विषय वस्तु का संवाद किया जाता है, पाठ्य वस्तु की विषय वस्तु का संवाद मतलब डायलॉग्स दिए जाते हैं, जिससे समीपस्थ विकास का क्षेत्र सृजित होता है। समीपस्थ मतलब नजदीकी, जो भी विषय वस्तु है उसके नजदीकी मतलब उससे जुड़ी हुई, ठीक है, विकास का क्षेत्र सृजित होता है, मतलब क्षेत्र बनता है। मतलब जैसे कि मान के चलिए किसी नाटक की भूमिका में, किसी नाटक की भूमिका में जैसे लक्ष्मण की भूमिका किसी को दे दी, राम जी की भूमिका दे दी, किसी को रावण की, किसी को सीता जी की भूमिका दे दी, तो ये क्या है, एक तरीके से उससे जुड़ा हुआ हम माहौल बना रहे हैं, ठीक है, और परिणामतः पठन बोध में सुधार होता है। इस विधि को क्या कहेंगे? मॉडल पठन, व्याकरण अनुवाद विधि, परस्पर शिक्षण, पारस्परिक शिक्षण या संरचनात्मक उपागम। तो दोस्तों क्या कहेंगे इसको? जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लाइक शेयर कर देना मेरे गोलगप्पे गोलगप्पे आओ। बहुत बढ़िया। तो देखो, तो बिल्कुल सही कहा, जब एक दूसरे से सीख कर एक दूसरे के आगे हम बात करके, ठीक है, एक दूसरे से बात करके एक दूसरे से सीख कर हम परस्पर चीजें करते हैं, तो वहीं पर परस्पर यानी कि परस्पर शिक्षण हो रहा है, ठीक है। जब अध्यापक और चार विद्यार्थी विभिन्न भूमिकाओं के साथ सहयोगात्मक, देखो यहां पर ये जो शब्द आता है ना सहयोगात्मक अधिगम, आपको मैं ऐसे शब्द बता दूंगा क्लास में जब हम पढ़ते रहेंगे, एप्लीकेशन के अंदर जब पढ़ते रहेंगे धीरे धीरे, तो ऐसे शब्दों के माध्यम से आप प्रश्न का उत्तर निकालना सीख जाओगे, जो आपके लिए कह सकते हैं ना कि वैसे क्या बोलते हैं उनको, शब्द जो होते हैं बहुत विशेष शब्द होते हैं। जैसे मान के चलिए सहयोगात्मक अधिगम मतलब पारस्परिक शिक्षण, सहयोगात्मक मतलब एक दूसरे के सहयोग से हम शिक्षण कर रहे हैं और वो भी समूह में, समूह में कर रहे हैं, तो इसी को कहते हैं पारस्परिक शिक्षण। तो आपने बहुत सारे विद्यार्थियों ने इसका उत्तर दे भी दिया है, तो इसका मतलब यही हुआ ना कि आपने वो कोडिंग पकड़ ली है, शब्दों को पकड़ लिया है। तो प्रश्न अगर आपको बिल्कुल भी नहीं आता है, हालांकि आपको हल करना सिखाया जाएगा प्रश्नों को, लेकिन साथ में इस तरह का कभी-कभी हो जाता है। तो मान के चलिए कि पारस्परिक शिक्षण एक छोटी समूह निर्देशात्मक गतिविधि है जिसमें छात्र शिक्षक बनते हैं, छात्र कभी-कभी शिक्षक बन जाते हैं, मतलब एक दूसरे का रोल प्ले करते हैं, और चार प्रबंध नीतियों का उपयोग करके चर्चा का नेतृत्व करते हैं, जिसका अच्छे पाठक पाठ को समझने के लिए उपयोग करते हैं। छात्रों को अपना भ्रम दूर करने के लिए प्रश्न पूछने चाहिए, मतलब जैसे कि किसी बच्चे को ही अध्यापक बना दिया जाए तो उसमें बच्चे रोल प्ले करते हैं कहीं ना कहीं, ये एक दूसरी प्रक्रिया है रोल प्ले करने की, लेकिन सहयोग के माध्यम से सीखना सहयोगात्मक यानी कि पारस्परिक शिक्षण कहलाया जाता है, ठीक है।
हिंदी लैंग्वेज सीखने में कठिनाई हो रही है तो आप हिंदी की क्लास ज्वाइन कीजिए, मेरी हिंदी की क्लास ज्वाइन कीजिए आप लोग, तो धीरे धीरे आपकी हिंदी बहुत अच्छी हो जाएगी, ये मेरा विश्वास है। वह भाषा क्या है जिसका प्रयोग हम दिन प्रतिदिन के लिए आमने सामने की अंत्यक्रिया के लिए करते हैं? मतलब जैसे मान के चलिए आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं, सहेली से बात कर रहे हैं, री सहेली खाना खा लिया तुमने? कि हाँ खा लिया। और कौन सी लिपस्टिक लगाई है आज? वो पिंक बेबी वाली लगाई है कि वो दूसरी ब्लू वाली लगाई है? नहीं मैंने तो वही वाली लिपस्टिक लगाई। नेल पॉलिश कौन सी लगाई सहेली तेने? तो सहेली से बात कर रहे हैं, दोस्त से बात कर रहे हैं, कौन? आ, दोस्त से बात कर रहे हैं, अरे भाई क्या हाल है आजकल, अरे वाह आज वहाँ घूमने चलें, हाँ चलो, अरे आज नहीं मन कर रहा है घूमने का, अरे चल रहे हैं घूमने। ये दोस्त से यानी कि प्रतिदिन में घर के घर के लोगों में, दोस्तों के बीच में, सहेली सहेला से जो बात करते हैं दिन प्रतिदिन की भाषा, उसको हम अंतर्वैयक्तिक भाषा निपुणता कहेंगे, संज्ञानात्मक अकादमिक भाषा निपुणता यानी कि सी ए एल पी कहेंगे, या फिर बुनियादी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषणात्मक कौशल यानी कि बेसिक इंडिविजुअल कम्युनिकेशन स्किल कहेंगे, या फिर संप्रेषणात्मक भाषा कौशल कहेंगे। क्या कहेंगे? अगर दिन प्रतिदिन की भाषा में बात हो रही है तो दोस्तों कौन सी भाषा होती है वो? ठीक है, देखो दो तरह की भाषा होती है, एक तो होती है औपचारिक, एक होती है अनौपचारिक। ठीक है, तो जो अनौप जो मतलब दिन प्रतिदिन की भाषा होती है उसको हम अनौपचारिक भाषा कहते हैं, यानी कि ऐसे ही जिसमें कोई नियम नहीं होता है, अगर अपने हम उसको तू भी बोल दे तो कोई चक्कर, कोई बात नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, और क्या हाल है तेरे दोस्त, मस्त आ रहे हैं, मौज आ रही है। हम किसी क्लास में किसी, जैसे हम यहां पर नहीं कह सकते, मतलब थोड़ी मर्यादित, वो उसको कहते हैं हम सी ए एल पी, यानी कि संज्ञानात्मक अकादमिक भाषा निपुणता। लेकिन यहां कहा गया है कि दिन प्रतिदिन की भाषा को हम बुनियादी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषणात्मक कौशल यानी कि बेसिक इंडिविजुअल कम्युनिकेशन स्किल कहते हैं, यानी कि जो अनौपचारिक होती है, जिसमें कोई रूल रेगुलेशन फॉलो नहीं करना होता है हमें किसी भी तरह का, सब नियम एक तरफ और अपने दोस्त से बात करना एक तरफ होता है ना ऐसा, दोस्त के बीच में दोस्तों के बीच में कैसी बढ़िया बढ़िया मस्त बा, बातें होती हैं बेहतरीन वाली, उसी को कहते हैं बुनियादी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषणात्मक कौशल यानी कि बेसिक इंडिविजुअल कम्युनिकेशन स्किल। इसको थोड़ा समझ लेते हैं कि बुनियादी पारस्परिक संराज संचार कौशल यानी कि या तो, या तो बुनियादी, ठीक है वही वाली, तो बुनियादी पारस्परिक संचार कौशल यानी कि बी ए आई सी कह सकते हैं। सामाजिक पारस्पर जो है परिस्थितियों में, सामाजिक परिस्थितियां यानी कि समाज में, माहौल में जो परिवेश होता है, कोई नियम कानून नहीं होते, करने के लिए आवश्यक होता, आवश्यक भाषा कौशल है। उदाहरण के लिए किसी मित्र से चैट करते समय, मित्र से चैट करते समय क्या होता है, कोई भी भाषा, कोई भी शब्द, कोई भी उपसर्ग प्रत्यय, विशेषण भी लगा देते हैं कभी कभी। विशेषण जानते हैं ना आप, उपसर्ग प्रत्यय, हाँ। और ठीक है, कॉग्निटिव एकेडमिक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी क्या होता है, यानी कि सी ए L P, ठीक है। तो ये क्या होता है दोस्तों? संज्ञानात्मक शैक्षणिक भाषा प्रवीणता। तो इसमें जिस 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 सॉरी जिम का जिम कमिंस जो थे, इन्होंने इसको स्थापित किया था, मतलब इन्होंने इस इस शब्द को दोनों को स्थापित किया था, बी आई सी एस को और सी ए एल पी को, दोनों को किसने? जिम कमिंस ने, ठीक है, ध्यान रखना, जिम कमिंस के द्वारा प्रस्तुत शब्द हैं दोनों द्वारा विकसित एक भाषा संबंधी शब्द है जो बी आई सी एस के विपरीत है, मतलब सी ए एल पी इसके बिल्कुल विपरीत है। औपचारिक शैक्षणिक शिक्षा को संदर्भित करता है। ये औपचारिक है और ये अनौपचारिक है। ये आपके ऑफिस में, स्कूल में, कॉलेज में, कार्यालयों में प्रयोग होती है। ये आपके धुर्राटे वाली भाषा है, और धुर्राटे का ट्रियोम्फो ये वाली, यानी कि इसमें कोई रूल रेगुलेशन नहीं होता है, ठीक है। चलिए आगे, उपचारात्मक शिक्षण किसके लिए है? उपचारात्मक शिक्षण दोस्तों किसके लिए होता है, बताइए फटाफट से। <clears throat> उन शिक्षार्थियों और अध्यापकों के लिए जो भाषा की परीक्षा में अधिकम अधिक अंक लाना चाहते हैं, या फिर उन शिक्षार्थियों के लिए जिन्हें भाषा अधिगम के कुछ आयामों पर ध्यान देने की आवश्यकता है, या फिर उन अध्यापकों के लिए जिन्हें भाषा सीखने वाले कुछ विद्यार्थियों के लिए अपने शिक्षण में सुधार की जरूरत है, या फिर उन शिक्षार्थियों और अध्यापकों के लिए जिन्हें अपने शिक्षण अधिगम युक्तियों को समझने और बदलने या सुधार लाने की जरूरत है। जरूरत है, जरूरत है। अच्छा साहब, जल्दी से बताएंगे दोस्तों फटाफट से, बहुत शाबाश, ठीक है। तो दोस्तों उपचारात्मक मतलब, उपचार मतलब एक तरीके से कहते हैं ना इलाज करना, उपचार का मतलब होता है जैसे इलाज करना। तो जब किसी निदानात्मक परीक्षण के माध्यम से जब पता चल जाता है कि बच्चे के अंदर ये कमी है, या हम जैसे ब्लड टेस्ट करवाते तो पता चल जाता है कि कोलेस्ट्रॉल इतना बढ़ा हुआ है, तो आप हम उसका उपचार करेंगे ना। तो निदानात्मक परीक्षण करने के बाद हमें यह पता चलता है कि बच्चे के अंदर ये कमी है, या हमारे खुद के टीचर के सिखाने के जो प्रक्रिया है या युक्ति है उसमें यह कमी है, तो उन दोनों के सुधार में, ठीक है, तो उन शिक्षार्थियों और अध्यापकों के लिए जिन्हें अपने शिक्षण या अधिगम युक्तियों को समझने और बदलने या सुधार लाने की जरूरत है, तो यहां पर हम इसका जो है उपचारात्मक शिक्षण का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। ओके रिपोर्ट है दोस्तों। चलिए, शिक्षा में कमजोर शिक्षार्थियों के शिक्षण अधिगम दोष प्रभावों को दूर करने की प्रक्रिया उपचारात्मक शिक्षण कहलाती है। शिक्षण या अधिगम की कठिनाइयों या त्रुटियों के कारण बच्चे कक्षा में पिछड़ जाते हैं। उपचारात्मक शिक्षण द्वारा उपयुक्त शिक्षण विधि का चयन करके उसकी कठिनाइयों को दूर करने के लिए का प्रयास किया जाता है। मतलब उपचारात्मक शिक्षण से हम बच्चे की कमियों को दूर करते हैं, ठीक है, और अध्यापक अपने जो पढ़ाने का तरीका उसमें भी सुधार कर सकता है इसके माध्यम से, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा संकेत भाषा के बारे में सही नहीं है? देखो संकेत भाषा आप समझते हैं ना, साइन लैंग्वेज जो होती है, साइन लैंग्वेज संकेत भाषा, संकेत भाषा कब कहां होती है? जो बधिर लोग होते हैं, ठीक है। बधिर कौन होते हैं? बधिर जो शब्द है हिंदी का है, ठीक है। इसका मतलब होता है जो जिनको सुनाई नहीं देता है, तो ऐसे लोगों के लिए हम क्या कहते हैं? साइन लैंग्वेज कहते हैं, जिनको दिखाई देता है लेकिन सुनाई नहीं देता, बधिर लोग, ठीक है। तो संकेत भाषा में व्याकरण होती है, संकेत भाषा के बहुत से प्रकार हैं, संकेत भाषा प्राकृतिक भाषा है, संकेत भाषा की व्याकरण नहीं होती है। बताइए मेरे टमाटर टमाटरियों, क्या बात है, sachin academy के चीते अपने दम पर हैं जीते। बहुत बढ़िया। तो संकेत भाषा में व्याकरण होती है, बिल्कुल देखो संकेत भाषा में व्याकरण होती है, संकेत भाषा में व्याकरण नहीं होती है। तो ध्यान रखना, जब प्रश्न के अंदर दो विकल्प प्रश्न से ही जुड़े हुए हैं और दोनों एक दूसरे के विपरीत हो तो उनमें से एक उत्तर होगा, या तो यही सही है या यही सही है। इन दोनों पे तो जाओ मत, बिल्कुल भी सोचो ही मत कि इन दोनों में से कोई उत्तर हो सकता है। ये सोचो कि या तो ये होगा या ये होगा, बस आपको पता होना चाहिए कि सही कौन सा है। बिल्कुल सही कहा, क्योंकि व्याकरण होती है, उसके नियम होते हैं भाई, साइन लैंग्वेज के नियम होते हैं। तो यहां पर उत्तर ये हो जाएगा कि इसका संकेत भाषा का व्याकरण नहीं होता है, मतलब ये ये वाला कथन गलत है, ठीक है। बाकी तीनों कथन साइन लैंग्वेज के विषय में सही है, ठीक है। होता ना साइन लैंग्वेज, क्या देखा ना प्रिय प्रकाश वाली वीडियो, तो ये साइन लैंग्वेज होती है, ठीक है। ए बी सी डी मतलब बताने का तरीका होता ना, बहुत सारे नियम होते हैं। सांकेतिक भाषा वह भाषा है जिसमें विभिन्न संकेतों का उपयोग करके संदेश को समझाया जाता है। सांकेतिक भाषा में आप जो कहना चाहते हैं वह हाथ और उंगलियों के इशारे या चेहरे के भावों, किसी चीज को देखने या आंखों के इशारे से समझाया जा सकता है, ठीक है। सांकेतिक भाषा वही वहीं विकसित होती है जहां बधिर लोग होते हैं, ठीक है। जैसे बिहारी लाल का आपने नाम सुना है, बिहारी सतसई वाले जो हैं, उन्होंने एक दोहा लिखा है कि कहत नजत कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लज्यात, और भरे भवन में कहत करत है नैनन ही सो बात। ये दोहा है बिहारी लाल का। वहां भी साइन लैंग्वेज का प्रयोग हुआ था। कहत हम्म हम्म कहत हम्म हम्म के बाहर चल ना, नटत, फिर कहते नटत, फिर कहते वो वो लड़का कहता है रीझत हम्म चले ना, फिर वो खिजत के ना शर्म आ रही है, रीझत खिजत, तो वो रीझ रहा है, वो खिज रही नहीं। फिर क्या मिले, फिर जब बाहर जाके मिले तो मिलत, फिर मिले, फिर खिलत, फिर लजियात, फिर शर्म आ गए। तो कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत है नैनन ही सो बात। तो ये साइन लैंग्वेज में कहा गया है। निम्नलिखित में कौन सा विस्तृत पाठ पठन उद्देश्य नहीं है? विस्तृत पठन उद्देश्य नहीं दोस्तों, बताइए। आनंद के लिए पठन, सराहना बोध के लिए पठन, बहिर्वेशन यानी कि एक्स्ट्रा पॉजिटिव के लिए पठन, व्याकरण अधिगम के लिए पठन, बताइए।
बहुत बढ़िया, शाबाश, धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को लाइक शेयर करते रहना। मजेदार क्लास इसी तरह की एप्लीकेशन के अंदर भी चलती है, मजेदार क्लास, बेहतरीन क्लासेस, ठीक है। एप्लीकेशन के अंदर भी इसी तरह की और मजेदार क्लासेस चलती हैं, ठीक है। चलो दोस्तों, कौन सी विस्तृत पठन का उद्देश्य नहीं दोस्तों? विस्तृत पठन का मतलब होता है, हम कह सकते हैं विस्तार से, यानी कि थोड़ा सा बड़े रूप में पढ़ना। तो दोस्तों आनंद के लिए दोस्तों जैसे कह, कह सकते हैं कि प्रेमचंद की कहानी आप पढ़ रहे हैं, आप हिंदी के विद्यार्थी नहीं, लेकिन आपने गोदान उपन्यास बहुत सारे विद्यार्थियों ने पढ़ रखा होगा, प्रेमचंद की कहानियां पढ़ रखी होंगी, ठीक है, और पंचतंत्र की कहानियां पढ़ रखी होंगी। बहुत सारे बहुत बहुत सारे लोग <clears throat> भगवत गीता पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, जो भी अपने धर्म ग्रंथों को पढ़ते हैं, आनंद के लिए पढ़ते हैं ना, तो ये भी इसको विस्तृत पठन में आ जाता है। सराहना बोध के लिए पढ़ना मतलब उसके जो है आ, कुछ चीजों को सराह रहे, मतलब उनकी विश्लेषण करने के लिए पढ़ रहे हैं, तो वो भी विस्तृत पठन में आ जाता है। बहिर्वेशन एक्स्ट्रापोलेटिव लेखन के जो जो पठन है उसके लिए भी हो जाता है, लेकिन यहां पर जो विस्तार से जो पढ़ना होता है व्याकरण अधिगम के लिए, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं काम आएगा, ठीक है। विस्तृत पठन जो है व्याकरण अधिगम के लिए पठन नहीं होता है। डी वाले उत्तर बिल्कुल ओके रिपोर्ट है, बाकी अब अपना देख लो सभी लोग। चलिए दोस्तों, ठीक है, अब ये होता क्या, थोड़ा सा एक्स्ट्रापोलेटिव यानी कि बहिर्वेशन एक्स्ट्रापोलेटिव क्या होता है थोड़ा सा मैं बता देता हूं। ये हालांकि जो है कहीं कहीं गणित में काम आता है, वैसे सब जगह काम आ जाता है मूल रूप से, अगर जो शिक्षण होता है सब जगह काम आता है हर एक विषय में। <clears throat> तो बहिर्वेशन यानी कि एक्स्ट्रापोले एक्स्ट्रापोलेशन नए आंकड़े सृजित करने की एक प्रक्रिया है। नए आंकड़े दिए गए आंकड़ा बिंदुओं के बाहर सृजित किया जाए तो वह बहिर्वेशन हो कहलाता है, जबकि दिए गए आंकड़े मतलब इस एरिया के अंदर से आंकड़ों की सीमा के भीतर नए आंकड़े सृजित करने की प्रक्रिया को अंतर्वेशन कहते हैं। या और दिए गए आंकड़े से बाहर अगर आप जाते हैं, वहां से आंकड़े इकट्ठे करते हैं तो आप बहिर्वेशन कहलाएंगे एक्स्ट्रापोलेटिव, और उसी के अंदर से जब आप आंकड़े इकट्ठे करेंगे तो अंतर्वेशन कहलाएगा, ठीक है। एप्लीकेशन पर क्लास आपकी 20 तारीख से शुरू हो जाएंगी, 20 मार्च से, यानी कि परसों से, ठीक है। आप देखो यहां पर एक आपका गद्यांश दिया हुआ है, गद्यांश को ध्यान से सुनना है, समझना है। तो दिख रहा होगा ये आपको कि इच्छा से प्रेरित होकर लोग उन्नति के मार्ग पर चलने लगते हैं। अपनी यात्रा के आरंभ में अपनी प्रगति में बाधा डालने वाली सैकड़ों व्यक्तिगत और सामाजिक खामियों का पता लगाते हैं। उन आदि मानवों ने सुख प्राप्त करने की अपनी सहज इच्छा से प्रेरित होकर भी इन खामियों के लिए खिलाफ संघर्ष किया। हालांकि प्रगति प्राप्त करने के लिए कोई व्यवस्थित तरीका उपलब्ध न होने के कारण वे बहुत कमजोर थे। आदि मानव की बात चल रही है। मानव अस्तित्व त्रिपक्षीय है। मानव का जो अस्तित्व है तीन पक्ष पर आधारित है। कौन कौन सा? भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक, ठीक है।
अपनी यात्रा के प्रारंभिक चरण में सुदूर अतीत के अंधेरे युग में मानव ने अकेले भौतिक और मानसिक क्षेत्रों में प्रगति की। मतलब शुरुआती जो क्षेत्र जो विकसित किया मनुष्य ने, वो जो है आ, मानव ने भौतिक और मानसिक, यानी कि भौतिक रूप से मतलब जो है अपने औजार, अस्त्र शस्त्र वगैरह, और मानसिक रूप से थोड़ा सा विकसित हुआ। लेकिन मानव संरचना में प्रारूप रूपात्मक परिवर्तन अब भी हो रहे हैं भाई, अभी भी मानव सभ्यता में चेंज आ रहे हैं और भविष्य में भी होंगे। मनुष्य भविष्य में ऐसे उल्लेखनीय परिवर्तनों से गुजरेगा जो आज के लोगों के लिए लगभग अपरिचित होंगे। हम यह नहीं कर सकते कि उन आरंभिक मनुष्यों ने वास्तव में कोई महत्वपूर्ण आध्यात्मिक प्रगति की थी, ठीक है, हम ये कह नहीं सकते। हालांकि उन्होंने जो भी उन्नति की वह किसी भी तरह से महत्वहीन नहीं है। मतलब शुरुआती आदि मानव जो था उन्होंने जिस तरह की तरक्की की वो कहीं ना कहीं आपके जमाने को देखकर कहीं तो कहीं बहुत कम है, लेकिन उस समय के लिए बहुत ठीक है। कोर्स लेने के लिए कॉन्टैक्ट नंबर की आवश्यकता नहीं होती है तिवारी जी, एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और वहां से Sachin academy official application download कीजिए, वहां से अपना फटाक से कोर्स ले लीजिए। कॉन्टैक्ट नंबर की क्या जरूरत है बताइए, ये कोई ठेका थोड़ी ले रही हैं आप किसी का, क्या भैया चार का चार बोरी चावल के भिजवा दो, बोरी चावल के नहीं भिजवाना, या एप्लीकेशन डाउनलोड करो, कोर्स परचेज कर लो, बात खत्म, सीधा सा। गद्यांश के आधार पर कहा जा सकता है कि परिवर्तन तीव्र गति से होते हैं, परिवर्तन महत्वपूर्ण नहीं होते हैं, परिवर्तन मानव जीवन का सत्य है, परिवर्तन अपरिपक्वता को दर्शाते हैं। अपरिपक्वता का मतलब होता है जिस जो निपुण नहीं होता, परिपक्व मतलब निपुण। तो परिवर्तन अपरिपक्वता को कैसे दर्शा सकता है? परिवर्तन का ही नाम परिपक्व होना है। जब हम किसी चीज में परिपक्व हो जाएंगे तभी उसी का नाम परिवर्तन होता है दोस्तों, ठीक है। तो ये वाला तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। और परिवर्तन परिवर्तन महत्वपूर्ण नहीं होते हैं, परिवर्तन महत्वपूर्ण होते हैं, सब तरह के परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण होते हैं दोस्तों, ठीक है, बताइए, ठीक है। परिवर्तन तीव्र गति से होते हैं, परिवर्तन तीव्र गति से कभी भी नहीं होते, ध्यान रखना। कई कई हजार साल लग जाते हैं सभ्यताओं को बदलने में दोस्तों, ठीक है। तो यहां पर परिवर्तन मानव जीवन का सत्य है, बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है। कहते हैं ना परिवर्तन प्रकृति का नियम है, कहते हैं ना लोग परिवर्तन प्रकृति का नियम है, तो यही है, परिवर्तन मानव जीवन का सत्य है, बात में कोई अंतर नहीं, बस शब्दों में फेर है। ओके रिपोर्ट है। चलिए अगला प्रश्न है, विशेषण विशेष्य का उदाहरण कौन सा नहीं है? विशेषण विशेष्य का उदाहरण आध्यात्मिक दुनिया, रूपात्मक परिवर्तन, अंधेरे युग, मानव अस्तित्व। विशेषण विशेष्य क्या होता है दोस्तों? विशेषण जो विशेषता बताता है, ठीक है, ठीक है, जो विशेषता बताता है या विशेषता बताए, और विशेष्य जिसकी विशेषता बताई जाती है, ठीक है, जिसकी विशेषता बताई जाए। तो दोस्तों एक बात ध्यान रखना मेरे टमाटर टमाटरियों कि जो विशेषण होता है ज्यादातर विशेष्य से पहले ही आता है, ठीक है। जैसे आध्यात्मिक दुनिया, तो आध्यात्मिक दुनिया कैसी है? आध्यात्मिक, बिल्कुल ठीक है। परिवर्तन कैसा है? रूपात्मक है। परिवर्तन कैसा है? रूपात्मक है। युग कैसा है? अंधेरा है। तो युग की विशेषता अंधेरा है, दुनिया की विशेषता आध्यात्मिक है, और परिवर्तन की विशेषता है रूपात्मक। लेकिन मानव और अस्तित्व ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं। मानव एक जातिवाचक संज्ञा है, विशेषण कभी संज्ञा नहीं होता है, क्योंकि विशेषण जो है संज्ञा की ही तो विशेषता बताता है खुद। तो मानव क्या है? एक जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। क्या दोस्तों? जातिवाचक संज्ञा है मानव, तो ये विशेषण नहीं है, ठीक है। और रिपोर्ट है तो मानव अस्तित्व दोनों अपने आप में एक संज्ञा है, ठीक है। तो डी उत्तर हो जाएगा इसका। चलिए, आध्यात्म, आध्यात्म शब्द में एक प्रत्यय लगाने पर जो शब्द बनेगा वो कौन सा बनेगा, बताइए फटाफट से। बहुत बढ़िया। आध्यात्म शब्द में एक प्रत्यय लगाने से एक बहुत खास बात बता देता हूं मैं आपको यहीं पर। जब किसी शब्द में एक प्रत्यय जुड़ता है ना, एक प्रत्यय किसी भी शब्द में जुड़े, उसके पहले वाले स्वर को एक प्रत्यय बड़ा कर देता है, दीर्घ कर देता है। जैसे अध्यात्म में जुड़ा तो अ उपसर्ग, अ शब्द है तो अ का आ हो जाएगा। अब देखो आ किसमें है, आ इसमें है आ, और इसमें ध आधा है, यहां पूरा है तो ये गलत हो जाएगा। आध्यात्मिक, जब एक में छोटी ई की मात्रा है दोस्तों समझना, एक में छोटी की मात्रा है तो यहां बड़ी की लग रही तो ये भी गलत हो गया, है ना। यहां पर जब मैंने बताया कि ये जो है आ बना देगा तो यहां तो ये गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो गया। अब कौन सा आया? आध्यात्मिक, छोटी की मात्रा लगनी है एक में कहीं कहीं भी। देखो संसार में जोड़ेंगे, देखो संसार में जोड़ो, एक और उदाहरण संसार, तो मैं एक जोड़ते हैं तो क्या लिखते हैं दोस्तों, क्या लिखते हैं? संसार में एक, तो स में अ जुड़ा हुआ तो आ बना देंगे इसका, क्या बना देंगे? आ, तो सान सा र में छोटी की मात्रा एक, सांसारिक, ठीक है। जिसे शरीर में एक जोड़ेंगे तो शारीरिक, ऐसे होता है ना, तो एक प्रत्यय जुड़ने से पहले वाला स्वर दीर्घ हो जाता है। उन्नति प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि मनुष्य संघर्षरत रहे और विद्रोह करे, अपनी खूबियों को जान ले, अपनी कमियों को जान ले, अपने लक्ष्य की ओर चलता रहे। ये आप सबके लिए है, ध्यान से समझना कि उन्नति प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि।
सभी के लिए है, आप जीवन में कैसे उन्नति प्राप्त कर सकते हैं, इस इस प्रश्न के अंदर आपके लिए बहुत ज्यादा मोटिवेशन है, बहुत ज्यादा, ठीक है, बताइए। तो दोस्तों ध्यान रखना, <clears throat> जब कभी किसी मनुष्य को उन्नति, तरक्की, प्रगति करनी हो, ठीक है, तो मुझे पता था इसमें यहां पैराग्राफ में पहले हमें पैराग्राफ की तरफ भी तो देखना चाहिए, ठीक है, हाँ जी। तो देखो यहां पर सैकड़ों परिवर्तन आया खामियों, देखो यहां पर, देखो यहां क्या है कि यात्रा के आरंभ में अपनी प्रगति में बाधा आने वाली सैकड़ों व्यक्तिगत और सामाजिक खामियों का पता लगाते हैं, ठीक है। तो मतलब समस्या कौन सी आ रही है सबसे पहले यह जानना जरूरी है। आप अपने लक्ष्यों की ओर भागे रहे हो मुंह उठा के, पैर में ठोकर लग रही है, पैर में जूते नहीं है, पैर में चप्पल नहीं है, और नंगे पैर कांटों पर कैसे चल सकते हो जरा बताओ। अपने पहले मार्ग को सरल बनाओ। हमें अपने मार्ग को सरल बनाना चाहिए, और सरल कब बनेगा? जब हमें अपनी कमियों का पता चलेगा। समझ में आ रही बात? जैसे मान के चलिए एक लोग पैदल पैदल जा रहे हैं और दूसरे लोगों का जो गाड़ी है, गाड़ी का पहिया गोल नहीं है, गाड़ी का पहिया कैसा है? चौकोर है। ये वाली कहानी तो आपने सुनी होगी। गाड़ी का पहिया चौकोर है, एक की गाड़ी का पहिया गोल है। तो इनको चलने में ज्यादा ताकत लगानी पड़ रही है, इनको चलने में बहुत कम ताकत लगानी पड़ रही है। चल रहे हैं एक ही लक्ष्य पे दोनों। तो भाई साहब यहां पर सबसे पहले देखनी कि हमारी कमी क्या है, हमारा वीक पॉइंट क्या है, हम कहां कमी करते हैं, हम किस वजह से एक नंबर, दो नंबर, चार नंबर रह जाते हैं, हम किसी किस जगह हम हमारा कमजोर पॉइंट है, वही तो हमारा लक्ष्य में बाधा करता है। तो उन्नति प्राप्त करने के लिए सबसे जरूरी है कि दोस्तों अपनी कमियों को जाने कि हमारे अंदर कमी क्या है, हमारा वीक पॉइंट कौन सा है, हमारा सीडीपी में कमी रह जाती है या हिंदी लैंग्वेज में या अंग्रेजी या संस्कृत में या फिर एसएसटी में या फिर साइंस में या मैथ में हम कम, कमजोर कहां रह जाते हैं, पेडागोजी में रह जाते हैं कमजोर। भाई साहब अपनी कमी को तो पहचानना पड़ेगा ना पहले। प्रगति प्राप्त करने को करने का व्यवस्थित तरीका किसके पास नहीं था, बताइए। व्यवस्थित आदि मानवों के पास, सभी मनुष्यों के पास, सभी अज्ञानी मानवों के पास, सभी अव्यवस्थित आदि मानवों के पास। तो बताइए, तो प्रगति प्राप्त करने का जो सही तरीका जो किसके पास नहीं था, यहां पर कहा है कि उन आदि मानवों ने सुख प्राप्त करने के लिए अपनी सहज इच्छा से प्रेरित होकर भी इन खामियों के खिलाफ संघर्ष किया। हालाँकि प्रगति प्राप्त करने के लिए व्यवस्थित कोई तरी, कोई व्यवस्थित तरीका उपलब्ध न होने का, तो उनके पास ही तो नहीं था ना, जिनके पास, आदि मानवों के पास, ठीक है। तो आदि मानवों के पास प्रगति प्राप्त करने का व्यवस्थित तरीका नहीं था, ठीक है। ओके रिपोर्ट। चलिए, मानव के कौन से तीन पक्ष हैं? मानव के कौन से तीन पक्ष हैं? मैंने अभी पहले वाले में ही बताया था कि मानव के कौन से तीन पक्ष हैं दोस्तों। देखो यहां पर मानव अस्तित्व त्रिपक्षीय, त्रिपक्षीय मतलब त्रि मतलब तीन पक्षीय। मानव का जो अस्तित्व है वो तीन पक्षों पर आधारित होता है, भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक। तो दोस्तों भौतिक, मानसिक, आध्यात्मिक कहाँ है? भौतिक, मानसिक, आध्यात्मिक यही है पहला वाला, <clears throat> ठीक है। ये उत्तर आ जाएगा। सांसारिक, मानसिक, आध्यात्मिक ये दोनों ठीक थे, लेकिन ये नहीं था। भौतिक, मानसिक, सांसारिक ये नहीं था, है ना। ओके रिपोर्ट है, शाबाश, वेरी गुड। उल्लेखनीय परिवर्तन से तात्पर्य क्या है दोस्तों? उल्लेखनीय परिवर्तन बताइए। यहां जो कहा गया है कि मनुष्य भविष्य में ऐसे उल्लेखनीय परिवर्तन से गुजरेगा, उल्लेखनीय परिवर्तन से गुजरेगा जो आज के लोगों के लिए लगभग अपरिचित होगा। तो उल्लेखनीय परिवर्तन मतलब पुरस्कृत परिवर्तन, महत्वपूर्ण परिवर्तन, बड़े बड़े परिवर्तन, पुस्तकों में उल्लिखित परिवर्तन। बताइए। बिल्कुल, बहुत बढ़िया, शाबाश। बताइए तो उल्लेखनीय परिवर्तन का क्या मतलब हो जाएगा? बहुत बढ़िया, शाबाश। हाँ जी, तो उल्लेखनीय परिवर्तन का मतलब क्या है दोस्तों? पुस्तकों में उल्लेखित परिवर्तन तो नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं हो सकता ना, ठीक है। बड़े बड़े परिवर्तन, थोड़ा बड़े बड़े मान सकते हैं, लेकिन इससे भी बेहतर एक शब्द और कौन सा है हमारे पास यहां इस विकल्प में? महत्वपूर्ण परिवर्तन, ठीक है, महत्वपूर्ण परिवर्तन। तो महत्वपूर्ण परिवर्तन को ही यहां पर उल्लेखनीय परिवर्तन कहा गया है, ठीक है, शाबाश। सी उत्तर आ रहा है सभी का, भी बहुत बढ़िया। अब देखिए यहां पर इसका प्रश्न है कि मानव शब्द में किस प्रत्यय और उपसर्ग का प्रयोग संभव है? जब जो मानव शब्द है उस मानव शब्द में किस उपसर्ग और प्रत्यय प्रत्यय का प्रयोग कर सकते हैं? इय, सु, इय, अन, इय, अ, इत, अ। देखो उपसर्ग जो लगता है शब्द के आरंभ में लगता है, ठीक है, शब्द के आरंभ में, ठीक है।
और जो प्रत्यय, वो प्रत्यय होता है शब्द के अंत में लगता है, ठीक है, शब्द के <clears throat> अंत में, ठीक है साथियों। अब बताएं फटाफट से, तो यहां पर सुमानव, सुमानवीय या अनमानवीय या अमानवीय या अमानित, अमानित इतना ही होगा, अ उपसर्ग आएगा और ये प्रत्यय होगा, तो क्या बनेगा दोस्तों? अ जमा मानव जमा य, ठीक है, तो क्या बनेंगे? अमानवीय, ठीक है, अमानवीय, ठीक है ना, इस तरह से। ओके रिपोर्ट। अब एक कविता है, सॉरी इसका भी एक और आएगा कि आदि मानव ने डॉट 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 क्षेत्र में प्रगति की परंतु डॉट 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 क्षेत्र में प्रगति नहीं कर सका। तो आदि मानव में किस क्षेत्र में प्रगति की और किस क्षेत्र में प्रगति नहीं कर सका? तो यहां पर लिखा हुआ है कि आ, अपनी यात्रा के प्रारंभिक चरण में सुदूर अतीत से अंधेरे में मानव ने अकेले भौतिक और मानसिक क्षेत्रों में प्रगति की, ठीक है, भौतिक और मानसिक क्षेत्र में तो उन्होंने प्रगति कर ली, ठीक है, लेकिन उसने जो है आध्यात्मिक क्षेत्र में प्रगति नहीं कर सका था वो, ठीक है। <clears throat> ठीक है, तो बताइए। हाँ जी, परिवर्तन गुजरने से लगे लगभग परिचित, हाँ बहुत बढ़िया, बताइए फटाफट से। तो भौतिक और मानसिक क्षेत्रों में प्रगति की, तो पहले में बहुत भौतिक लगा सकते हैं, लेकिन मान परंतु मानसिक क्षेत्र में प्रगति, यानी मानसिक में भी प्रगति की उसने, लेकिन उसने भौतिक क्षेत्र में प्रगति की लेकिन आध्यात्मिक क्षेत्र में प्रगति नहीं कर सका, ठीक है। भौतिक क्षेत्र में तो प्रगति की उसने, आदि मानव ने, ठीक है, भौतिक और मानसिक क्षेत्र में प्रगति की परंतु आध्यात्मिक क्षेत्र में प्रगति नहीं कर सका। तो यहां पर इसने मानसिक को नहीं रखा है लेकिन भौतिक को यहां पर रखना है और आध्यात्मिक को यहां पर रखना है, ठीक है। ओके रिपोर्ट है। <clears throat> कविता है दोस्तों, कट गया है शीश पर यह शीश है झुका नहीं, राही उसी का नाम है जो राह, राह में रुका नहीं। एक दिन प्रकाश होता है कितना भी अंधकार हो, सत्य की विजय सदा असत्य की ही हार हो। सच्चाई साथ में रहे कैसा भी अपना अंत हो, सत्य की विजय सदा असत्य की हार हो। समूह से भिन्न अर्थ ढूंढना है इसमें दोस्तों।
ठीक है भाई। <clears throat> तो सच्चाई साथ में, हाँ, तो यहां पर समूह के भिन्न शब्द युग्म कौन सा है, मतलब शब्दों का जोड़ा। युग्म का मतलब होता है दोस्तों जोड़ा, ठीक है, रब ने बना दी जोड़ी, ठीक है, दोड़ा कर दिया जोड़ा, ठीक है। तो यहां बताइए, प्रकाश, अंधकार, हार, विहार, सत्य, असत्य, जय, पराजय, मतलब यहां पर चार जोड़े दिए हुए हैं, तो चार जोड़े में यहां पर चारों जोड़ों का विलोम दिया हुआ है, मतलब तीन का, तो यहां पर यह भी विलोम है, ठीक है, ये भी विलोम है, यहां पर ये भी विलोम है, लेकिन हार विहार विलोम शब्द नहीं है, ठीक है। बाकी जो तीन जोड़े दिए हुए हैं वो विलोम शब्द में रूप, रूप में है, प्रस्तुत है, ठीक है। चलिए, अंधकार डॉट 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 का प्रतीक नहीं है, अंधकार समाधान का प्रतीक नहीं है, बुराई का प्रतीक, निशान, निराशा का प्रतीक या चुनौतियों का प्रतीक। अंधकार यहां पर किसका प्रतीक नहीं है, बताइए। अंधकार किसका प्रतीक नहीं होता है? तो दोस्तों अंधकार बुराई का भी प्रतीक होता है, अंधकार चुनौतियों का भी प्रतीक होता है, अंधकार निराशा का भी प्रतीक होता है, लेकिन अंधकार समाधान का प्रतीक नहीं होता है, ठीक है, है ना। <clears throat> चलिए, कविता में डॉट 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 पर सर्वाधिक बल दिया गया है, राह पर, प्रकाश पर, अंधकार पर या सत्य पर। <clears throat> बताइए, फिर से देख लेते हैं। कट गया है शीश पर यह शीश है झुका नहीं, राही उसी का नाम है जो राह में रुका नहीं। एक दिन प्रकाश होता है, कितनी भी, कितना भी अंधकार हो, सत्य की विजय है सदा, असत्य की हार हो, ठीक है। सच्चाई साथ में रहे, कैसा भी अपना अंत हो, सत्य की विजय सदा, असत्य पर असत्य की हार हो। अब देखो तीन जगह पर सच्चे, सच्चाई, सत्य शब्द आ रहा है, तो इसी को हम क्या कहेंगे, सत्य, ठीक है। सत्य पर ज्यादा प्रकाश डाला गया है। जिस शब्द के बारे में ज्यादा कहा गया हो, जिस शब्द पर आधारित पूरा काव्य लिखा गया हो, उसी को हम जो है उस शीर्षक मान सकते हैं, ठीक है। कविता के अनुसार राही की विशेषता है हर परिस्थिति में कार्यरत रहना, हर पर हर तरह से काम निकालना, हर तरह से मार्ग पर चलते रहना, हर परिस्थिति में विजयी रहना। बताइए, कहना कि कैसी सच्चाई की साथ में रहे, कैसी भी आ, कैसा भी अपना अंत हो, <clears throat> ठीक है। तो राही की विशेषता क्या होगी खास, ठीक है। तीस प्रश्न पूरे कर लेते हैं, अट्ठाईस में चल रहा है। बहुत बढ़िया, बताइए।
ठीक है, तो सच्चाई साथ में रहे कैसा भी अपना अंत हो। ठीक है, तो यहां पर बोला गया है कि हर परिस्थिति में कार्यरत रहना, चाहे आपको कैसी भी परिस्थिति हो, आप पैसे वाले हो जाएं, आप चाहे कितने भी गरीब हो जाएं, आपको हर एक परिस्थिति में इंसान को अपनी मेहनत में लगे रहना चाहिए। हर हालत में अपनी मेहनत में लोगों को लगे रहना चाहिए। ये बात ध्यान रखो आप लोग, ठीक है। ये आपके लिए भी खास बात है कि आपकी परिस्थिति चाहे कैसे भी हो, चाहे अंधकार हो, चाहे मतलब आप पढ़ने समय लाइट चली जाए तो आप किसी न किसी तरह और तरह से लाइट जलाकर पढ़ सकते हैं। हम तो हॉस्टल में क्या करते थे पता है, बताऊं एक छोटा सा पॉइंट। मच्छरदानी लगाई, फोन की लाइट जलाई और मच्छरदानी पे ऊपर डाल ली, हो गई किताब पे लाइट, अब पढ़ते रहो उससे। कोई तरीका ना हो आपके पास, फोन सबके पास है, चार्ज करो, लाइट जलाओ, मच्छरदानी पे डालो, पूरे मच्छरदानी पे लाइट लाइट। चलिए अगला है प्रश्न दोस्तों कि इस कविता का मुख्य स्वर क्या है? देशभक्ति है, तमस है, ओज है या श्रृंगार है? तो ध्यान रखना यहां पर वीर रस से भरी हुई कविता है। मतलब किसी को जब मोटिवेशन दिया जाता है ना, हाउस द जोश, हाई सर, हाउस द जोश, हाई सर, तो वहां पर वीर रस की कविता होती है। और वीर रस जो होता है उसमें एक गुण होता है, उसको तीन प्रकार के गुण होते हैं, ठीक है, माधुर्य, ओज और प्रसाद। जब वीर और रौद्र रस की बात होती है तो वहां पर ओज गुण होता है। <clears throat> कौन सा होता है दोस्तों? ओज गुण होता है, ये एक प्रकार का गुण होता है, ठीक है। ये चीजें मैं आपको क्लास के अंदर ही बताता रहूंगा, ओज गुण कहाँ प्रयोग होता है, माधुर्य प्रसाद गुण कहाँ कहाँ प्रयोग होता है, ठीक है। तो ओज गुण की कविता इसको हम कह सकते हैं। श्रृंगार की तो बात ही नहीं, किसी के किस, किसी भी सुंदरिया की कोई बात नहीं हो रही, किसी भी सुंदरिया बंदरिया की, ठीक है। चलिए, कविता के अनुसार किसी भी स्थिति में दुखी नहीं होना होना चाहिए, सिर नहीं करना चाहिए, अंधकार नहीं होना नहीं होना चाहिए या स्वाभिमान बना रहना चाहिए किसी भी परिस्थिति में। तो सच्चाई साथ में रहे कैसा भी अपना अंत हो, <clears throat> ठीक है। और कितना भी अंधकार हो एक दिन प्रकाश होगा। तो इस तरह से यहां पर आपको यहां बताना है कि कविता के अनुसार किसी भी स्थिति में, हाँ जी बताइए, तो किसी भी स्थिति में, हाँ देखो यहां पर ना, कट गया है शीश पर ये शीश है झुक झुका नहीं, राही उसी का नाम है जो राह में रुका नहीं। तो दोस्तों यहां पर कहा गया है कि मतलब अपनी जो अगर आपको कोई रिश्वत दे तो रिश्वत नहीं लेनी है, चाहे किसी भी हालत में, चाहे आपके घर में खाने के लिए आटा ना हो, पर जब सरकारी नौकरी लग जाए तो खूब मौज मारोगे, सच बताऊं, पर रिश्वत नहीं लेनी है। मतलब अपने स्वाभिमान के को कहीं कभी बेचना नहीं है आपको। ये कविता भी कहती है और ये हमारा कर्म और धर्म भी कहता है कि कभी अभी अपने आप को बेचना नहीं चाहिए, चाहे कैसी भी परिस्थिति हो।
अपना जो सम्मान होता है, स्वाभिमान होता है, वो अपने हाथ में होता है, अपनी इज्जत अपने हाथ में होती है, ठीक है दोस्तों। स्वाभिमान हमेशा बना रहना चाहिए अपना, अपनी इज्जत अगर एक बार चली गई तो कभी जिंदगी में लौटकर नहीं आ सकती है, ठीक है। तो ये आपके 30 प्रश्न थे जो कि जनवरी 2024 में पेपर हुआ था। अब मैं आपको फिर से एक छोटी सी जानकारी दे देता हूं, ठीक है। बहुत मजेदार जानकारी है जो आप कभी आपने नहीं देखी होगी दोस्तों, बहुत बढ़िया जानकारी देखो, ठीक है। चलिए, CTET paper 1 का जो बैच है दोस्तों वो आपको नौ सौ नब्बे रुपये में मिल रहा है। अभी तीन सौ रुपये की छूट चल रही है 25 मार्च तक, ठीक है। और <clears throat> जो दूसरा पेपर है दोस्तों, सेकंड पेपर है, वो भी नौ सौ नब्बे रुपये का है। अलग अलग अगर लेना चाहते हैं, अगर दोनों को एक साथ लेना चाहते हैं दोस्तों तो आपका ग्यारह सौ नब्बे रुपये में मिल रहा है बस, केवल ओनली सिर्फ मात्र। और दोस्तों ये डिस्काउंट 25 मार्च तक है और जो इसकी क्लास चलेंगी एप्लीकेशन पर वो चलेंगी आपकी 20 मार्च से, यानी कि परसों से आपकी एप्लीकेशन पर क्लास चल जाएंगी। एप्लीकेशन डाउनलोड करिए, वहां से कोर्स परचेज कीजिएगा और ये इसकी वैलिडिटी जो रहेगी एक साल तक रहेगी। एक साल से पहले ये बैच कहीं आपका नहीं जाएगा, खत्म नहीं होगा। अगले मार्च तक ये आपका बैच चलेगा। कब तक? अगले मार्च 2025 तक, ठीक है। इसमें सारी चीजें मिलेंगी, लाइव क्लासेस हैं, सीटेट के मॉक टेस्ट हैं, डाउट क्लासेस होंगी, बाइलिंगुअल बैच होगा, लेकिन हिंदी में हिंदी में पढ़ाऊंगा, पहले बता दे रहा हूं, ठीक है। फ्री बैच, मुझे नहीं अपने घर को ले जाओ, पूरी sachin academy को ले जाओ अपने घर, फ्री में बैच है ना, सही रहेगा ना, बढ़िया रहेगा, बहुत बढ़िया। सीटेट नोट्स मिलेंगे दोस्तों आपको और रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिलेंगे, जो क्लासेस जो लाइव रह जाती है आपसे, मतलब आज आपने लाइव नहीं ली तो आपको रिकॉर्डेड मिलेगी। सीटेट की बुक मिलेगी, सबसे बड़ी बात यह है, इस बैच के साथ फ्री में सीटेट की बुक मिलेगी, ठीक है। <clears throat> हाँ, कंपनी का प्रचार आप लोगों का फायदा है, एक साल की गारंटी, मतलब एक साल की इसमें वैलिडिटी है, गारंटी नहीं, मतलब वैलिडिटी बोल रहा हूं मैं, वैलिडिटी का मतलब है एक साल की, ठीक है, एक साल तक ही आपके पास रहेगा बैच। और सबसे खास बात दोस्तों क्या है कि इसकी सीटेट की किताब आपको मिलेगी जो कि सचिन सर के द्वारा खुद उनके हाथ से बनाई गई किताब है, सबसे बेहतर किताब है वो दोस्तों, ठीक है। और सबसे पहला बैच ये आपका ही होगा जिसके पास ही किताब जाएगी, वो भी फ्री में, ठीक है, फ्री का माल है, लूट लो भैया। पीवाई क्यूज मिलेंगे जो कि एनसीईआरटी पर बेस होंगे, जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है हुए हैं अब तक सीटेट के, वो सब मिलेंगे आपको बिल्कुल अपडेटेड जनवरी 2024 तक के, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कोई ना करिए ना भैया, ठीक है। <clears throat> तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं 20 तारीख को एप्लीकेशन के अंदर, ठीक है। जिनको क्लास अच्छी लगी हो एक बार वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर करेंगे, चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर दीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों फिर ब्रेक के बाद 20 तारीख एप्लीकेशन के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।